Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है उसके ऐसे स्टार्ट कर रही हूं आज मैं। तो सबसे पहले हम ऐसे नंबर 6 स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है the story. ऐसे का मतलब हिंदी में होता है निबंध। तो हम एक तरीके से कुछ निबंध पढ़ रहे हैं क्योंकि निबंध जो है वो एक सेक्शन है आपकी पूरी बुक woven words के अंदर। तो सबसे पहले हम सिक्स्थ ऐसे यानी सिक्स्थ निबंध जो है इस किताब का वो स्टार्ट करेंगे, which is the story. So let's read about the author. पहले देखते हैं कि ऑथर कौन थे। तो इस ऐसे के ऑथर हैं ई एम फॉर्स्टर। जो आप पिक्चर मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हैं वो हमारे ऑथर की पिक्चर है, जिसमें ई एम का फुल फॉर्म है एडवर्ड मॉर्गन फॉस्टर। तो इनका पूरा नाम है एडवर्ड मॉर्गन फॉस्टर। इनका बर्थ ईयर 1879 में हुआ था और डेथ ईयर 1970 में हुई थी। He was a noted English author, और ये एक इंग्लिश ऑथर के, इंग्लिश लैंग्वेज के ऑथर थे, यानी इंग्लिश में नॉवेल्स यानी किताबें लिखते थे, उपन्यास लिखते थे। Wrote a number of short stories, और उन्होंने कई छोटी छोटी स्टोरीज लिखी, नॉवेल्स लिखी यानी उपन्यास लिखे, एंड एसेज यानी कई बहुत सारे निबंध भी इन्होंने लिखे, जैसे कि ये वाला जो आज, आज हम पढ़ने वाले हैं। His first novel Where Angels Fear to Tread was published in year 1905। तो इन, इनकी जो पहली नॉवेल थी जिसका नाम था Where Angels Fear to Tread, वो ईयर 1905 में पब्लिश हुई थी मार्केट में। This was followed by Howards End and A Passage to India. और इसके बाद कौन सी दो नॉवेल्स लिखी उन्होंने? होवर्ड्स एंड करके एक नॉवेल लिखी एंड उसके बाद लिखी A Passage to India and other well known works. और उसके बाद भी उन्होंने कई बहुत सारे जाने पहचाने बड़े-बड़े काम किए, यानी लिखने की फील्ड में इन्होंने बहुत काम किया है। The essay presented here, जो एसे आज हम पढ़ रहे हैं, is an excerpt from chapter 2 of the, uh, of, uh, aspects of the novel. तो आज जो हम ऐसे पढ़ रहे हैं वो एक बड़ी सी किताब जिसका नाम है एस्पेक्ट्स ऑफ द नॉवल का चैप्टर नंबर 2 है, और ये एक्सर्प्ट है, यानी कि ये एक बड़ी सी किताब का एक छोटा सा पार्ट या एक छोटा सा चैप्टर निकाल के आज हम एज अ निबंध या आज, आज हम एज अ चैप्टर या ऐसे पढ़ रहे हैं। ओके, तो इस बड़ी सी बुक का चैप्टर नंबर 2 है ये the story जो आज हम पढ़ रहे हैं। ओके, सो चैप्टर का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ कि what the chapter is all about. तो सबसे पहले ये जो चैप्टर है ये हमको बताएगा स्टोरी एंड नॉवेल का डिफरेंस क्या होता है, स्टोरी क्या होती है, नॉवेल क्या होती है, ठीक। और बड़े-बड़े नॉवेलिस्ट, जो बड़े-बड़े उपन्यासकार हैं, जो नॉवेल्स लिखते हैं, ये किताबें लिखते हैं, वो किस तरीके से टाइम एस्पेक्ट दिखाते हैं अपनी नॉवेल्स में।
यानी कि हर नॉवल जब शुरू होती है तो एक टाइम एस्पेक्ट होता है, यानी इस टाइम पे ये नॉवल स्टार्ट हुई है, धीरे धीरे कैसे चलेगी और एंडिंग कैसे होगी इस नॉवल की, उसका एक प्रॉपर टाइम एस्पेक्ट होता है। अगर ये टाइम एस्पेक्ट नहीं होगा तो जो हम रीडर्स हैं, जो इनकी नॉवेल्स को रीड करते हैं, उन्हें समझ में नहीं आएगा कि कैसे कहाँ स्टोरी स्टार्ट हुई, कहाँ क्या कहानी चल रही और कैसे अजीब सी एंडिंग हो गई, कुछ समझ में नहीं आएगा। तो टाइम एस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। चौथी चीज़ जो यहाँ बताइए वो है सस्पेंस के बारे में, कि अगर कोई नॉवेल हम पढ़ रहे हैं और उसमें कोई कहानी है, कोई स्टोरी है, तो उसमें सस्पेंस होना बहुत ज़रूरी है। अगर कहानी में सस्पेंस होगा तो जो हम रीडर्स हैं, जो हम उनकी किताब पढ़ रहे हैं, उनमें क्यूरियोसिटी होगी। क्यूरियोसिटी यानी कि उत्सुकता, ये जानने की कि अब आगे क्या होगा। अगर हम क्यूरियस होंगे कि अरे अब कहानी में क्या होगा क्या होगा, तो हम पूरी बुक पढ़ेंगे। अगर सस्पेंस फैक्टर नहीं होगा और अगर क्यूरियस नहीं होंगे हम जानने के, के लिए कि आगे स्टोरी में क्या होगा, तो हम वो किताब छोड़ देंगे, नहीं पढ़ेंगे, इनफैक्ट बोरिंग लगेगी हमको। फाइन। तो ये सारी चीज़ें जो एस्पेक्ट्स एक नॉवेल के अंदर होनी चाहिए, स्टोरी टेलिंग में होनी चाहिए, वो सब चीज़ें आज हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। अब चैप्टर स्टार्ट करने से पहले ये भी एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपके चैप्टर में जब चैप्टर एंड होता है तो बिल्कुल एंड में एक बॉक्स है, हम सबसे पहले वो बॉक्स पढ़ेंगे। रीज़न क्या है उस बॉक्स के पढ़ने का? क्योंकि अगर हमने ये बॉक्स पढ़ लिया तो हमको चैप्टर इजीली समझ में आएगा, क्योंकि इस चैप्टर, इस बॉक्स में जो लास्ट में दिया हुआ है चैप्टर में, उसमें एक स्टोरी दी हुई है यहाँ पर, और इस स्टोरी का कहीं ना कहीं चैप्टर के बीच में जिक्र हुआ है, यानी मेंशन हुआ है। अगर ये बॉक्स पहले नहीं पढ़ेंगे तो आपको वो समझ में नहीं आएगा, इसलिए पहले ये बॉक्स पढ़ लेते हैं। तो बॉक्स की हेडिंग है the one thousand and one Arabian Nights. अब ये one thousand and one Arabian Nights क्या है? एक बुक, एक नॉवेल का नाम है। उसका थोड़ा सा पार्ट इस बॉक्स में पढ़ते हैं कि इस बुक के जो स्टोरी थी उसमें क्या था। The one thousand and one Arabian Nights is a collection of stories loosely linked together, narrated by a young girl, Scheherazade. अब ये जो 1001 अरेबियन नाइट्स की जो बुक है, इस, इसमें बहुत सारी छोटी-छोटी स्टोरीज का कलेक्शन है इस किताब में, जो एक दूसरे से लिंक्ड है सारी स्टोरीज इस बुक में। और ये जो सारी स्टोरीज हैं उसको किसने नरेट किया है, किसने अपने मुँह ज़बानी बताया है और सुनाई अपनी कहानी, एक यंग, एक छोटी सी लड़की ने जिसका नाम है शहरजादे या Shahrazad. Okay, she was a daughter of the wazir और minister who had to serve a peculiar king. अब ये जो लड़की है शहरजाद, ये एक वज़ीर की बेटी थी, या जिसको हम मिनिस्टर भी कहते हैं। वज़ीर वो होते हैं जो एक किंग के अंडर काम करता है। और ये जो किंग जिसके अंडर इसके फादर काम करते थे शहरजादे के, वो बहुत पेक्यूलियर किंग था, यानी कि बहुत स्ट्रेंज, अजीब व गरीब, अजीब टाइप का बहुत किंग था।
The king married on a daily basis. His wife was always beheaded after the wedding night. अब ये किंग डेली बेसिस पे शादी करता था अलग-अलग लड़कियों से, और हर एक दिन या फर्स्ट नाइट अपनी वाइफ के साथ स्पेंड करने के बाद वो अपनी वाइफ को बीहेड कर देता था, यानी उसका सर धड़ से अलग करके उसको किल कर देता था। तो ये बहुत ही अजीब और यानी कि पेक्यूलर टाइप का किंग था जिसके अंडर वज़ीर काम करता था। वो जो वज़ीर था वो शहरजादे का फादर था। Shahrazad tells her father that she wishes, wishes to marry the king. अब शहरजाद ये लड़की है, इसने अपने फादर को बताया कि मेरी इच्छा है कि मैं इस किंग से शादी करूं। भाई अगर इस किंग से शादी करेगी तो किंग तो उसके साथ one day one night spend करके इसको मार डालेगा। ही रिलक्टेंटली एग्रीज, लेकिन फिर भी शहरजादे के जो, अ, शहरजाद के जो फादर हैं वो रिलक्टेंटली यानी बहुत हेजिटेट होके हिचकिचाहट में पहले नहीं करके फिर हाँ करके फाइनली एग्री कर जाते हैं कि ठीक है तुम किंग से शादी कर लो। She tells the king an interesting story on their wedding night and makes sure to stop at an interesting point at the crack of dawn. तो शहरजाद ने क्या किया कि अपनी वेडिंग की रात को अपने हस्बैंड को एक, एक अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाने का इसने डिसाइड किया कि मैं एक कहानी सुनाऊंगी और जब स्टोरी का बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट आएगा उस ठीक उस पॉइंट पे मैं रुक जाऊंगी और सो जाऊंगी। और किस टाइम सो जाऊंगी? क्रैक ऑफ डॉन, यानी सुबह की जब रात में स्टोरी सुनाना स्टार्ट करूंगी और सुबह की जब पहली किरण होगी उस टाइम पर मैं बिल्कुल इंटरेस्टिंग पार्ट चल रहा होगा स्टोरी का, बीच में ही मैं, मैं बिल्कुल रुक जाऊंगी, बिल्कुल साइलेंट हो जाऊंगी और सो जाऊंगी। The king is unwilling to execute her because he wants to hear the end of the story. Execute her का मतलब kill her. अब किंग, सुबह हो गई, शादी की भी एक रात हो गई, अब वो मार नहीं रहा है अपनी बीवी को। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्यूरियोसिटी है, यार इसने तो सो गई, मुझे आगे की स्टोरी सुननी है, मार दूंगा तो स्टोरी कैसे सुन पाऊंगा, तो उसको नहीं मारता है। This scheme was extremely risky, but Shahrazad is successful in continuously linking stories over many nights. अब ये जो स्कीम, ये जो तरीका अपना रही थी शहरजाद कि हर रात वो अपने हस्बैंड को, एक किंग को एक कहानी सुना रही थी और जैसी सुबह की पहली किरण आ रही थी और एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑफ स्टोरी पे वहाँ पे बीच में रुक जा रही थी। ये बहुत रिस्की काम था क्योंकि कभी भी किंग भड़क सकता था, मार भी सकता था इसको, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। शहरजाद इस स्कीम में बहुत सक्सेसफुल हुई। वो आने वाली हर रात में अपने हस्बैंड को एक नई स्टोरी सुनाती थी until finally the king accepts her as his queen and stops the horrible practice of executing his wife.
तो ये चीज़, ये जो स्टोरी सुनाने की जो ये हैबिट थी, ये शहरजाद ने हर रात कंटिन्यू करी और तब तक करी जब तक किंग ने उसको अपनी वाइफ एज अ क्वीन, अपनी रानी के तौर पे एक्सेप्ट ना कर लिया। और फाइनली जब उसने एक्सेप्ट कर लिया कि ये मेरी बीवी है, मैं इसको लव करता हूँ, ये मेरी क्वीन है, तो उसने ये हॉरिबल, ये बेकार प्रैक्टिस, ये तरीका अपनी वाइफ को एग्जीक्यूट करने का, यानी किलिंग हिज वाइफ का जो ये तरीका था, ये करना जब तक उसने बंद नहीं करा तब तक शहरजाद ये करती रही। तो ये थी एक छोटी सी स्टोरी द 1001 अरेबियन नाइट्स की बुक में, उसका एक छोटा सा ये पार्ट है। अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर की स्टार्टिंग, सो that आपको चैप्टर इजीली समझ आए, क्योंकि कहीं ना कहीं बीच में इस स्टोरी के बारे में मेंशन्ड है। ठीक है, यहाँ से आपका चैप्टर स्टार्ट होता है। स्टार्ट करते हैं chapter. We shall all agree the fundamental aspect of the novel is its story telling aspect. हम, वी कौन, यानी हम सब, हम सबको ये सब, ये चीज़ें एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि फंडामेंटल एस्पेक्ट जो है एक नॉवेल का, वो उसका स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट है। फंडामेंटल का मतलब बेसिक, कि एक नॉवेल अगर एक पूरी किताब है जिसमें बहुत सारी कहानियां हैं, उसका सबसे बेसिक, उसका सबसे बेसिक एस्पेक्ट उसका स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट ही है। अगर मैं एक नॉवेल पढ़ रही हूँ और मुझे उसमें से कोई अच्छी स्टोरी मुझे नहीं मिल रही है, तो यानी कि वो नॉवेल ख़त्म, कोई नहीं पढ़ेगा, वो फ्लॉप है। तो एक नौ-, हमको ये चीज़ एग्री भी करनी पड़ेगी और एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि जो फंडामेंटल एस्पेक्ट है एक नॉवेल का, वो उसका स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट है, कि कहानी अगर अच्छे से हम सुनेंगे और पढ़ेंगे एक नॉवेल पढ़ने के बाद, तो ही वो नॉवेल सक्सेसफुल है। But we shall voice our assent in different tones. Assent का मतलब क्या होता है? द एक्सप्रेशन ऑफ एक्सेप्टेंस, कि हमने किस तरीके से कोई चीज़ को एक्सेप्ट किया यानी स्वीकार किया है। मुझे फॉर एग्जाम्पल मेरी फ्रेंड ने एक स्टोरी सुनाई, किस एक्सेंट में सुनाई, किस तरीके से उसने मुझे सुनाई और मैंने उसको किस तरीके से एक्सेप्ट किया, ये डिफरेंट टोन पे डिपेंड करता है। मान लीजिए मेरी टीचर मुझे एक स्टोरी सुनाएगी, वो एक डिफरेंट टोन में सुना रही है। मेरी फ्रेंड मुझे एक स्टोरी सुना रही है, वो वही स्टोरी सुना रही है पर डिफरेंट टोन में। मेरे फादर मुझे वही स्टोरी सुना रहे हैं पर डिफरेंट टोन में। तो हर इंसान का जो स्टोरी टेलिंग का जो ये तरीका है वो डिफरेंट टोन होती है, वो डिफरेंट तरीका होता है, और उसको मैं कैसे एक्सेप्ट कर रही हूँ, मैं कैसे उस चीज़ को समझ रही हूँ अलग-अलग लोगों से सेम ही चीज़ को, वो डिपेंड करता है किस तरीके से वो मुझे स्टोरी सुना रहे हैं।
And it is on the precise tone of voice we employ now that our subsequent conclusions will depend. Precise का मतलब होता है क्लियर, बिल्कुल क्लियरली। एम्प्लॉय का मतलब होता है यूज, किसी चीज़ को इस्तेमाल, इस्तेमाल करना। सब्सिक्वेंट का मतलब होता है फॉलोइंग, यानी इसके बाद जो चीज़ फॉलोइंग होगी, यानी इसके बाद जो चीज़ फॉलो करती हुई आपके पास आएगी। तो वो बोल रहे हैं, बता रहे हैं कि ये चीज़ बिल्कुल, अ, क्लियर टोन पर डिपेंड करती है, आपकी tone of clear tone of voice, कि अगर आपकी वॉइस के टोन, एक्सप्रेशन बिल्कुल क्लियर है, जो आप अभी यूज़ कर रहे हो यानी एम्प्लॉय कर रहे हो अभी आप, वही फॉलो करेगा आपका कंक्लूजन और उसी पे आपका कंक्लूजन डिपेंड करेगा। यानी जो मुझे स्टोरी सुना रहा है वो किस तरीके से अपनी वॉइस मॉड्यूलेशन कर रहा है, आवाज़ किस तरीके से निकाल रहा है, एक्सप्रेशंस किस तरीके से यूज़ कर रहा है, और वही चीज़ फॉलो करेगा मेरा कंक्लूजन, यानी आखिरी में कंक्लूजन यानी एंडिंग जो है उसी चीज़ पर डिपेंड करेगी कि उसने मुझे स्टोरी कैसे सुनाई और अंत में मैंने उसकी स्टोरी एक्चुअली समझी कैसे, वो डिपेंड करता है उसकी टोन ऑफ वॉइस पे जो मुझे स्टोरी सुना रहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Let us listen to three voices. अब यहाँ बोल रहे हैं आओ अब आप तीन आवाज़ों को सुनते हैं, यानी जो ऑथर हैं एक क्वेश्चन पूछेंगे तीन लोगों से और एक ही क्वेश्चन का तीन अलग-अलग लोग कैसे जवाब देते हैं और क्या जवाब देते हैं वो हम पढ़ेंगे। तो थ्री वॉइसेस का मतलब तीन लोगों के जवाब सुनते हैं। आइए हम एक सवाल पूछेंगे और उसी सवाल का तीन अलग-अलग लोग क्या जवाब देते हैं। If you ask one type of man what does a novel do, he will reply placidly. तो सबसे पहले मैन से पूछ रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि अगर आप एक तरीके के आदमी से पूछोगे, सवाल पूछोगे, what does a novel do, कि ये जो एक नॉवल है, जो किताब है स्टोरीज की, ये क्या करती है, तो वो बहुत प्लेसिडली यानी बहुत कामली, बहुत पोलाइटली, शांति से आपको रिप्लाई करेगा, वेल I don't know, खैर मुझे नहीं पता, it seems a funny sort of question to ask, ये तो बहुत मजाकिया क्वेश्चन लग रहा है जो आप मुझसे पूछ रहे हो। अ नॉवल इज अ नॉवल, एक नॉवल नॉवल होती है और क्या होती है। Well I don't know, I suppose it kind of tells a story. तो कहता है खैर मुझे पता नहीं कि नॉवल ऐसे बेसिकली होती क्या है, बट या नॉवेल्स आपको एक स्टोरी बताती हैं, कहानियाँ होती हैं नॉवल में, सो टू स्पीक, मतलब और हमको, हम उसी के बारे में बात भी करते हैं। He is quite good tempered and vague. तो अब यहाँ पे सवाल पूछा हमारे ऑथर ने एक पहले आदमी से, उन्होंने आपको बोला तीन वॉइसेस सुनाऊँगा यानी तीन लोगों का जवाब बताऊँगा।
पहले आदमी ने बहुत कामली इजीली बोल दिया कि भाई ठीक है, नॉवल तो नॉवल होती है, कहानी सुनाती है, मुझे ज़्यादा पता नहीं है सच। इससे ऑथर को ये पता लगता है कि he is a good tempered and vague. Good tempered यानी not easily get upset and angry. कि इसके जवाब से पता चल रहा है कि ये जो इंसान है ये बहुत शांत स्वभाव का इंसान है, बहुत जल्दी गुस्सा नहीं आता इसको या ये अपसेट नहीं होता, और ये इंसान बहुत वेग है, यानी communicating in an unfocused way. आपसे बात कर रहा है कंप्लीटली आपके ऊपर फोकस नहीं करते हुए, यानी अपना भी कुछ काम भी कर रहा है, बात भी कर रहा है, ध्यान से इतनी बात नहीं कर रहा। तो उसने आप, आपने उससे क्वेश्चन पूछा और उसने बहुत कैजुअली आपको आंसर कर दिया, हाँ नॉवल नॉवल क्या है, किताब है, ठीक है, स्टोरी है। तो इस तरीके का ये आदमी पहला आदमी लगा हमारे ऑथर को। And probably driving a motor bus at the same time and paying no more attention to literature than it merits. तो ऑथर बताते हैं कि ये जो पहले किस्म का आदमी है वो थोड़ा बेसिकली इस टाइप का आदमी की बेसिकली ऐसे बात कर रहा है, ऐसे जवाब दे रहा है जैसे मोटर बस चला रहा है या ड्राइविंग कर रहा है, और ज़्यादा कोई अटेंशन, ज़्यादा कोई ध्यान नहीं दे रहा है लिटरेचर पे, यानी लिटरेचर के इस क्वेश्चन पे कि नॉवल आपके लिए क्या करती है या नॉवल क्या है। तो लिटरेचर यानी साहित्य पे और जो उसके मेरिट्स एडवांटेजेस पे इतना उसको ध्यान नहीं है इस पहले आदमी को, और उसने बहुत कामली, प्लेसेडली, कैजुअली इस क्वेश्चन का आंसर कर लिया। तो तीन वॉइसेस में से पहला वॉइस, पहला आदमी की जो आवाज़ और रिस्पॉन्स है इस क्वेश्चन के लिए, वो तो हमने पढ़ लिया। आइए दूसरा पढ़ते हैं आगे। Another man whom I visualize as a as on a golf course will be aggressive and brisk. अब दूसरे आदमी से ही सेम वही क्वेश्चन पूछा गया, what does a novel do, कि नॉवेल क्या करती है। तो इसको कैसे विजुअलाइज कर रहे हैं हमारे ऑथर, आए विजुअलाइज यानी ऑथर उसको नज, इस नज़रिए से देख रहे हैं कि जो दूसरे काइंड ऑफ इंसान है ये गोल्फ कोर्स में है, यानी गोल्फ नामक जो गेम है वो खेल रहा है इस फील्ड पे, और उससे मैंने जब ये क्वेश्चन पूछा तो उस टाइम वो थोड़ा सा अग्रेसिव होगा, यानी गुस्से में होगा। क्यों? क्योंकि उसके गेम के पीछे बीच में मैंने उससे क्वेश्चन पूछ लिया है, और वो ब्रिस्क होगा। ब्रिस्क का मतलब a person who wants to get things done quickly, एक ऐसा इंसान जो जल्दी जल्दी काम कंप्लीट करना चाहता है। तो वो गेम खेल रहा है, पूरा फोकस उसका गेम पे है, और बीच में आके मैंने क्वेश्चन पूछ लिया तो वो मुझे थोड़ा अग्रेसिव दिख रहा है और वो चाहता है कि मैं जल्दी अपना सवाल कंप्लीट करूँ और जाऊँ सो that वो अपना गेम कंटिन्यू कर पाए। तो वो क्या रिप्लाई करेगा इस सवाल का? He will reply, what does a novel do? क्या करता है एक novel? Why? Tell a story of course, and I have no use for it if it didn't. तो वो रिप्लाई करेगा कि क्या नॉवेल स्टोरी बताता है और क्या बताता है, और if I have of no use, यानी मेरा कोई काम नहीं है नॉवेल में अगर if it didn't, यानी अगर नॉवेल कोई स्टोरी ना बताए मेरे हमें, तो ये नॉवेल मेरे किसी काम की नहीं है, क्योंकि मैं स्टोरी पढ़ने के लिए नॉवेल खरीदता हूँ।
I like a story, मुझे तो कहानी पढ़ना पसंद है। वेरी बैड टेस्ट, मेरा टेस्ट बहुत ख़राब है, यानी जो मेरी चॉइस है नॉवेल्स चूज़ करने की वो टेस्ट मेरा बहुत ख़राब है ऑन my part, यानी मेरी बात अगर करूँ तो नो डाउट, इसमें कोई संदेह भी नहीं है। But I like a story, पर फिर भी मैं नॉवेल्स खरीदता हूँ क्योंकि मुझे स्टोरी पढ़ना पसंद है और नॉवेल्स में हमें स्टोरी ही पढ़ने को मिलती है। You can take your art, you can take your literature, you can take your music, but give me a good story. तो ये आदमी क्या रिप्लाई करेगा, वो बोलेगा आप अपना आर्ट, अपनी कला अपने पास रखो, अपना लिटरेचर, अपनी इंग्लिश की किताबें, साहित्य अपने पास रखो, अपना म्यूजिक गाना बजाना भी अपने पास रखो, but give me a good story. अगर मैं नॉवेल खरीद रहा हूँ तो मुझे एक अच्छी स्टोरी चाहिए उसमें, मुझे फालतू की चीज़ें भले हटा दो आप, स्टोरी अच्छी होनी चाहिए मेरे लिए तो। And I like a story to be a story, और मुझे स्टोरी एक स्टोरी जैसे ही पसंद है, यानी अगर मैं कोई कहानी पढ़ रहा हूँ तो मुझे प्रॉपर कहानी फॉर्म में ही वो अच्छी लगती है, ये नहीं कि बीच में आपने गाना भी घुसा दिया, आर्ट पेंटिंग घुसा दिया, ये मुझे नहीं चाहिए। माइंड, और ध्यान रखिए आप, and my wife the same, मेरी वाइफ भी इसी तरीके की है, उसे भी इस तरीके का ही पसंद है और इसी तरीके की स्टोरीज उसको पसंद है। तो जो सेकंड टाइप का आदमी है उसने ये जवाब दिया इस सवाल पर। एंड अ थर्ड मैन, अब थर्ड मैन का देखते हैं कि अगर उससे यही सवाल पूछा गया what does a novel do, तो वो क्या रिप्लाई करेगा। He says in a sort of drooping regretful voice. Regretful का मतलब क्या होता है? फीलिंग सॉरी फॉर समवन। जब आप किसी के लिए सॉरी फील करते हो आप ड्रूपिंग हो जाते हो, यानी कि आपके कंधे झुक जाते हैं, हाँ मतलब बहुत सैड होके। तो उसने बहुत सैड होके जवाब देगा, yes oh dear yes the novel tells a story, कि हाँ डियर स्टोरी या नॉवल एक स्टोरी बताती है हमें और क्या। I respect and admire the first speaker. I कौन? ऑथर। ऑथर बोलते हैं कि इन तीनों लोगों में से मैं पहला वाला जो स्पीकर था, पहला स्पीकर यानी कि वो जिसने बहुत कामली बता दिया हाँ स्टोरी है, ज़्यादा पता नहीं, काम भी कर रहा है अपना, मोटर बस चला भी रहा है और हमें क्या कर रहा है, जवाब भी दे रहा है हमारी बात का। तो वो कहते हैं मैं पसंद करता हूँ यानी एडमायर करता हूँ फर्स्ट स्पीकर को, पहले वाले आदमी को। I detest and fear the second. जो सेकंड वाला गोल्फ कोर्स वाला बंदा था उसको मैं डिटेस्ट करता हूँ यानी डोंट लाइक, मैं उस आदमी को पसंद नहीं करता और उससे मुझे डर भी लगता है क्योंकि वो बहुत अग्रेसिव है। And the third is myself. अब ऑथर बोलते हैं कि जो ये तीसरा बंदा है ना वो माई सेल्फ यानी वो मैं खुद हूँ, यानी तीसरे टाइप के बंदा जो था उसी टाइप का इंसान मैं हूँ कि अगर मुझसे कोई ये सवाल पूछे कि what does a novel do, तो मैं बहुत सैड होके बोलूँगा हाँ नॉवेल स्टोरी बताता है और क्या, simple. Yes oh dear yes the novel tells a story, इतनी सिंपल तरीके से बोलूँगा मैं तो बहुत सैड होके। That is a fundamental aspect without which it could not exist. That यानी यही एक फंडामेंटल, एक बेसिक चीज़ है एक नॉवेल की जो, जो कि होती है स्टोरी।
Without which it can not exist, यानी बिना स्टोरी के आपकी नॉवेल एग्जिस्ट नहीं करेगी, यानी सर्वाइव नहीं कर पाएगी मार्केट में। अगर आपने एक अच्छी नॉवेल खरीदी है यानी उसके अंदर एक अच्छी स्टोरी होना ज़रूरी है। नॉवेल में स्टोरी है तो ही नॉवेल सक्सेसफुल है। That is the highest factor common to all novels. All novels, आप जितनी भी नॉवेल्स खरीद लो उसका सबसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी सारे ही नॉवेल्स में सबसे कॉमन चीज़ आपको यही मिलेगी कि एक अच्छी स्टोरी हर नॉवेल में होगी। And I wish that it was not so. लेकिन अब ऑथर कह रहे हैं कि पर मैं ये आशा करता हूँ, मैं ये अपनी इच्छा जाहिर करता हूँ कि ऐसा नहीं हुए। जब मैं नॉवेल खरीदूँ तो ऐसा नहीं कि उसमें मुझे सिर्फ स्टोरी मिले। That it could be something different. मुझे स्टोरी के साथ बहुत कुछ डिफरेंट चीज़ें भी पढ़ने का मन करता है जब मैं एक नॉवेल खरीदता हूँ। जैसे कि क्या अलग-अलग चीज़ें, मेलोडी यानी म्यूजिक हो, परसे-, और परसेप्शन ऑफ ट्रूथ यानी कि कोई चीज़ की मुझे सच्चाई पता चले, अनुभूति हो मुझे किसी नॉलेज की, किसी सच्चाई की। Not this low atavistic form. Atavistic का मतलब क्या होता है? Repetition of past style which is not of our use. तो ऑथर कह रहे हैं कि मुझे सिर्फ स्टोरी नहीं चाहिए जब मैं नॉवेल खरीदूं, मुझे उसमें मेलोडी भी चाहिए, परसेप्शन ऑफ ट्रूथ भी चाहिए, और हर बार लो, बिल्कुल लो स्टाइल में जो ये एटिविस्टिक फॉर्म मिलता है हमको, यानी कि पास्ट स्टाइल, पुराना वही स्टाइल, वही रिपीटेड रिपीटेड पुराना स्टाइल कि यहाँ कहानी शुरू हो रही, चल रही और ख़त्म हो गई, जो अभी हमारे किसी काम की भी नहीं है, जिसको कभी-कभी पढ़ के हम बोर भी हो जाते हैं, वो ना हो। जब मैं कोई नॉवेल खरीदूँ तो मुझे उसके में कहानी तो हो ही हो, क्योंकि वो तो बेसिक एस्पेक्ट है एक नॉवेल का, कहानी तो होना ज़रूरी, कहानी नहीं होगी तो नॉवेल फ्लॉप, एग्जिस्ट ही नहीं करेगी। लेकिन इसके अलावा मुझे मेलोडी चाहिए, परसेप्शन ऑफ ट्रूथ चाहिए और बहुत सी एडिशनल चीज़ें चाहिए ताकि इंटरेस्टिंग बने novel. For the more we look at the story, the story that is a story mind, the more we disentangle it from the finer growths that it supports. तो the more we look at the story, यानी जितना ज़्यादा हम स्टोरी को डीपली पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा उसमें घुसने की कोशिश करेंगे, और ब्रैकेट में दिया है the story that is just a story, जो कि वो बहुत सिंपल स्टोरी है, एक सिंपल स्टोरी जो कि सिर्फ स्टोरी है, माइंड यानी ध्यान दो उस बात पे कि वो सिंपल स्टोरी है, जितना उसमें डीपली घुसने की कोशिश करेंगे उतना ज़्यादा हम उसके फाइनर ग्रोथ्स जो हैं, छोटी-छोटी ग्रोथ एरियाज जो हैं, जो एक स्टोरी में पढ़ के मिलती है, यानी जो मॉरल्स, अच्छा लास्ट में अपन बोलते हैं ना what is the moral of the story, तो स्टोरी के एंड में जो मॉरल, जो हमको सीख मिलती है, जो अलग-अलग शब्द, नए वोकेबलरीज, अलग-अलग चीज़ें, जो छोटी-छोटी फाइनर ग्रोथ, छोटी-छोटी चीज़ें जिनको मिलके एक पूरी स्टोरी बनती है, उस चीज़ से हम डिसएंटेंगल हो जाएंगे, यानी सेपरेट हो जाएंगे, यानी अलग हो जाएंगे। क्योंकि हम स्टोरी में इतना घुसने की कोशिश करेंगे, हम उसकी फाइनर ग्रोथ्स को जो उसको सपोर्ट करके बैठी है उसको भूल जाएंगे।
The less shall we find to admire. और जितना डीपली घुसेंगे उतना ज़्यादा हम उसको लेस यानी स्टोरी को कम एडमायर करेंगे, यानी कम पसंद करेंगे। उतनी ज़्यादा हमको बोरिंग और बोरिंग पिक्चर, बोरिंग स्टोरी लगने लगेगी और डिफिकल्ट भी लगेगी। उसको महज एक सिंपल स्टोरी की तरह लो। It runs like a backbone और may I say a tapeworm, for its beginning and end are arbitrary. अब ध्यान दीजिए इस लाइन पे, बैकबोन का मतलब होता है रीढ़ की हड्डी। अगर आप रीढ़ की हड्डी को देखेंगे तो ये होती है हमारे अंदर, इसका एक स्टार्टिंग पॉइंट है, इसका एक एंडिंग पॉइंट भी है, और बीच में क्या है, छोटे-छोटे पार्ट्स हैं, कुछ बड़े हैं, कुछ छोटे हैं, कुछ थोड़े और बड़े हैं, कुछ बिल्कुल ही बड़े हैं। एक स्टार्टिंग एक एंड है और बीच में छोटे-छोटे पार्ट्स से मिलके पूरी हमारी रीढ़ की हड्डी बनी है। दूसरा शब्द आया है टेप वर्म। टेप वर्म यानी वो कीड़ा, वो इंसेक्ट जो सब्जियों, फल सब्जियों में निकलता है, ग्रीन कलर का, इस तरीके से। ये भी, इसका भी एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है और इसका भी एक एंडिंग पॉइंट होता है, और बीच में छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं जिस तरीके से इस बैकबोन में होते हैं, ऐसे छोटे-छोटे पार्ट्स से मिलके पूरा ये इल्ली यानी टेपवर्म पूरी इस तरीके से बनता है ये कीड़ा। यस, ओके। तो वो बोल रहे हैं कि जो हमारी स्टोरी होती है नॉवल में, वो बैकबोन की तरह या टेपवर्म की तरह चलती है। जैसे बैकबोन में और टेप वन में, टेपवर्म में एक स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट होता है और बीच में छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं, कुछ बड़े कुछ छोटे, कुछ बड़े कुछ छोटे। एग्जैक्टली हमारी स्टोरी में भी एक स्टार्टिंग पॉइंट और एक एंडिंग पॉइंट होता है और बीच में छोटी-छोटी बहुत सारी चीज़ें, इंसिडेंट्स, एग्जाम्पल्स होते हैं स्टोरी में जो पूरी स्टोरी को कंप्लीट करता है। For its beginning and end are arbitrary, क्योंकि स्टोरी की बिगनिंग और स्टोरी की जो एंडिंग होती है वो आर्बिट्रेरी है, यानी based on random choice rather than a system, यानी रैंडम चीज़ों से मिलके बनी है बीच की चीज़ें, कोई प्रॉपर सिस्टम नहीं है। यानी एक स्टार्टिंग है एक एंडिंग है, बीच में कुछ चीज़ें बड़ी हैं कुछ छोटी हैं। वैसी स्टोरी में भी कुछ बड़े एग्जाम्पल हैं कुछ छोटे एग्जाम्पल हैं, बीच में कोई छोटी मोटी चीज़ दे दी, कुछ मॉरल ऑफ the story दे दिया या पार्ट्स में डिवाइड कर दिया पूरी स्टोरी को, तो वो आर्बिट्रेरी है, प्रॉपर कोई सिस्टम से नहीं बनी है पूरी स्टोरी या पूरी नॉवल। ठीक है, तो बहुत ज़रूरी है इन सब छोटी-छोटी बीच की जो फाइनल ग्रोथ्स हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इनको ज्वाइन करके एक प्रॉपर स्टार्टिंग और एंडिंग दे स्टोरी का। इट इज़ इमेंसली ओल्ड। अब जो स्टोरी है, ये कहानी सुनने और सुनाने की जो प्रथा है, इमेंसली ओल्ड है, बहुत पुराने प्राचीन काल से लोग कहानियाँ सुनते और सुनाते आ रहे हैं।
Goes back to Neolithic times, अभी से नहीं, नियोलिथिक टाइम से। नियोलिथिक टाइम क्या होता है? The period of stone age with wide range of developments. जब वो ज़माना आया था, जब स्टोन एज आया था, यानी पत्थर को इंसान ने डेवलप किया था और उस टाइम बहुत सारे डेवलपमेंट्स होना स्टार्ट हो चुके थे, वो टाइम पीरियड को हम हिस्ट्री में नियोलिथिक टाइम कहते हैं। तो कह रहे हैं उस टाइम से लोग कहानियाँ यानी स्टोरियाँ सुनने और सुनाने का प्रथा तब से चली आ रही है। परहैप्स यानी शायद टू पैलियोलिथिक यानी नियोलिथिक के उससे भी पहले जो पैलियोलिथिक टाइम आया है तब से लोग कहानी सुनने और सुनाने की प्रथा से चले आ रहे हैं। पैलियोलिथिक यानी the early phase of stone age, जब ये स्टोन एज जो पत्थर डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ था उससे भी पहले जो उसका सबसे अर्ली, सबसे पहला पहला स्टेज था उसको पैलियोलिथिक कहते हैं। तो उस टाइम से लोग कहानियाँ सुनने और सुनाने में लगे हुए हैं। Neanderthal man listen to stories. Neanderthal man क्या होता है? अर्ली मैन, जो सबसे पहला अर्ली मैन था, इस तरीके का जो दिखता था, जिसके चेहरे पे बहुत सारे हेयर और बाल हुआ करते थे, ये भी उस ज़माने में स्टोरी सुनते थे। If one may जज by the shape of a skull, skull यानी उसका पूरा चेहरा, अगर आप उसका ये चेहरा, ये स्कल देखेंगे, उसका मुंह देखेंगे तो क्या आप ये जज कर सकते हो कि ये भी बैठते थे आग आग जला के साइड में घेरा बना के और कहानियाँ सुनते थे ये भी। तो ये उस ज़माने से प्रथा चली आ रही है कहानियाँ सुनने सुनाने की और कहानियों की स्टार्टिंग और एंडिंग और बीच की छोटे छोटे पार्ट से जिनसे स्टोरी मिलके बनती है, ये सब चीज़ें जो प्रथा है ये पुराने ज़माने से, प्राचीन काल से, अभी कोई नई चीज़ हम नहीं कर रहे हैं। The primitive audience was an audience of shock heads, gaping round the campfire, fatigued with contending against the mammoth or the woolly rhinoceros. अब प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है? प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है? एंशिएंट और फर्स्ट, बहुत पुराने ज़माने की या जो सबसे पहली चीज़ रही होगी सदियों सालों पहले। शॉक हेड्स का मतलब क्या होता है? कवर्ड विथ हेयर, ऐसे हेड्स, ऐसी मुंडियां, चेहरे जो बहुत बालों से कवर्ड रहती हैं, जैसे हमारे अर्ली मैन। गेपिंग का मतलब क्या होता है? जब आप कहानी सुनते हो तो कभी-कभी आप ऐसे मुंह खोल के सुनते हो कि अब आगे क्या होगा, इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हो कि आप ऐसे देखते हो कि मतलब क्या होगी कहानी। फटीग्ड का मतलब टायर्ड, यानी बहुत ज़्यादा जब आप थके हुए रहते हो। मैमॉथ क्या होता है? ये जो बड़ा सा आप एलिफेंट देख रहे हैं ये मैमॉथ है, ये अर्ली मैन के ज़माने में हुआ करता था, अभी एक्सटिंक्ट हो चुका है।
वुली राइनोसरस, ये है राइनोसरस, ये भी अर्ली मैन के ज़माने में होता था। अब ये एक्सटिंक्ट हो चुका है, यानी ये जानवर, ये इसकी स्पीशी प्रजाति खत्म हो चुकी है। ये एक राइनो और वुली है, यानी वुल से पूरा कवर्ड है। ओके, अब पढ़ते हैं इस लाइन का क्या मतलब है। तो जो सबसे पहले, सबसे एंशिएंट पुरानी ज़माने की हमारी ऑडियंस हुआ करती थी, और वो ऑडियंस जो कहानियाँ सुना करती थी वो शॉक हेड्स वाली ऑडियंस होती थी, यानी अर्ली मैन हुआ करते थे जिनके चेहरे पे बहुत सारे बाल कवर्ड रहते थे। और वो कैंप फायर, जैसे हम लोग कभी कैंपिंग करने जाते हैं तो बीच में फायर लगा के उसके आसपास गोला बना के बैठते हैं, गाना बजाना करते हैं, वही तो वो लोग भी कैंप फायर ऐसे जलाते थे और उसके आसपास बैठते थे और कहानी सुनते थे और गेपिंग करते थे, यानी वो भी बहुत इतने इन्वॉल्व हो जाते थे कि ऐसे मुंह खोल के सुनने लगते थे। फटीग्ड, थके हुए भी रहते थे पूरे दिन के वो लोग, लेकिन फिर भी रात को कहानी सुनना उनको अच्छा लगता था। कंटेंटिंग मीन्स सेटिस्फाइंग, जब आप कंटेंट होते हो यानी सेटिस्फाई रहते हो, या फिर एक तरीके पे टिक के बैठ जाते हो अपने मेमोथ पे या अपने वुली राइनोसरस पे, इस तरीके से बैठ जाते हो। And only kept awake by suspense, और इतने थकने के बाद, इतनी स्टोरी सुनने के बाद भी वो सिर्फ क्यों अवेक, क्यों जागते रहते थे, क्योंकि उनके माइंड में सिर्फ सस्पेंस रहता था कि अब आगे कहानी में क्या होगा। पूरे दिन की कड़ी मेहनत मशक्क़त करने के बाद, शिकार करने के बाद वो कहानी सिर्फ इसीलिए सुनते थे रात में क्योंकि उनको मन में क्यूरियोसिटी होती थी, जिज्ञासित रहते थे, जानने के इच्छुक रहते थे कि अब आगे स्टोरी में क्या सस्पेंस है, क्या होगा, व्हाट वुड हैपन नेक्स्ट। यही चीज़ उनके माइंड में आती थी कि अब आगे स्टोरी में क्या होगा। The novelist droned on and so as the audience guessed what happened next, they either fell asleep or killed him. जो नॉवेलिस्ट होता है, जो इंसान उनको उस वक्त स्टोरी सुना रहा होगा, वो ड्रोन कर रहा होगा, यानी स्पीक इन अ डल और बोरिंग टोन। यानी वो नॉवेलिस्ट की बात नहीं हो रही, यानी ये अभी के ज़माने की बात हो रही है कि आज के ज़माने के जो नॉवेलिस्ट हैं, जो उपन्यासकार हैं, जो ये नॉवेल्स लिखते हैं, वो ड्रोन करते हैं, यानी on and on and on, वही डल तरीके से, बोरिंग तरीके से वही कहानी सुनाते हैं और ऑडियंस कहीं ना कहीं गेस कर लेती है कि अब आगे क्या होगा। इतनी बोरिंग होती है कि ऑडियंस बोल देती है देखना अब आगे ये चीज़ होगी, या फिर फेल अस्लीप, या तो कहानी सुनते सुनते ऑडियंस सो जाएगी या इतना गुस्सा हो जाएगी, उसकी इरिटेट हो जाएगी उसकी स्टोरी कर सुन के कि किल्ड हिम, यानी मार ही डालेगी हमारे न, किसको, नॉवेलिस्ट को। ठीक, तो आज सोचो उस ज़माने में इतना थकने के बाद भी पुराने अर्ली मैन कहानी सुनते थे, लेकिन आज के ज़माने में नॉवेलिस्ट जो होते हैं वो बहुत बोरिंग कहानियाँ लिखते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, लोग बोर हो जाते हैं, सो जाते हैं या तो फिर इरिटेट हो जाते हैं।
We can estimate the dangers incurred when we think of career of Scheherazade in somewhat later times. अब आ जाती है यहाँ पे बात शहरजाद नाम की वही लड़की की जिसकी स्टोरी हमने पढ़ी थी वो बॉक्स में एंड में। यस, तो अब हम शहरजाद की अगर बात करें तो हम ये एस्टिमेट कर सकते हैं, हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि उसकी लाइफ में कितने खतरे, कितने डेंजर्स थे उस किंग से शादी करने के बाद। और शहरजाद अवॉइडेड हर फेट, लेकिन फिर भी शहरजाद ने अपनी फेट यानी जो उसकी डेस्टिनी थी, जो उसकी किस्मत में था कि भाई इस किंग से शादी करने के बाद एक रात बाद मरना पड़ेगा, वो तुम्हें किल कर देगा, उसने उस चीज़ को अवॉइड करा, उसने अपनी किस्मत को पलटा, उसने अपनी किस्मत को बदला। क्यों बदला? Because she knew how to wield the weapon of suspense. Wield का मतलब क्या होता है? यूज करना, इस्तेमाल करना। तो उसको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता थी कि सस्पेंस अगर मैं क्रिएट कर दूं किसी की लाइफ में तो सामने वाला क्यूरियस हो जाएगा, पागल हो जाएगा जानने के लिए कि आगे क्या हुआ था। और इसी वेपन, इसी अपने हथियार को उसने यूज करके अपनी यूज करके उसने अपनी किस्मत बदली और वो क्वीन बन गई और उसको उसके पति ने मारा भी नहीं। The only literary tool, literary tool यानी ये एक साहित्य का ऐसा टूल, एक ऐसा चीज़ है सस्पेंस क्रिएट करने का जिससे आप कुछ भी कर सकते हो। That has any effect on tyrants and savages. Tyrants मतलब अ क्रूअल किंग, एक बहुत जालिम राजा को टायरेंट कहते हैं। और सैवेजेस कौन होते हैं? मॉन्स्टर्स, यानी कि भयानक राक्षसी हरकतें करने वाले जानवर या मॉन्स्टर्स। वो हर दिन अपनी बीवी का गले सर धड़ से अलग कर दे रहा था, तो वो मॉन्स्टर ही तो हुआ जो हैवानियत पे उतर आया था, तो वो सैवेज हुआ। तो शहरजाद को बहुत अच्छे से पता था कि इस तरीके के टायरेंट्स और सैवेजेस यानी कि जानवर जैसी हरकत करने वाले इस तरीके के जालिम राजाओं को कैसे अपने काबू में करना है, ये लिटरली टूल यूज करना है सस्पेंस का। हर दिन सस्पेंस क्रिएट करो ताकि वो आपको मारे ही ना, क्यूरियस हो जानने के लिए कि आगे क्या हो, और तब तक करते रहो जब तक कि वो आपको अपनी लाइफ में as a wife, as his queen accept ही ना कर ले। Great novelist though she was, exquisite in her descriptions. अब ग्रेट नॉवेलिस्ट she was, तो कौन शी? शहरजाद। अब ये शहरजाद नाम की वो यंग गर्ल की बात हो रही है कि वो बहुत ग्रेट नॉवेलिस्ट थी भाई, उसको तो ये लिटरेरी, लिटरेचर का, ये साहित्य का जो टूल है सस्पेंस क्रिएट करने वाला वेपन, उसको बहुत अच्छे से आता था। जो डिस्क्रिप्शंस थे उसके, यानी जब वो अपने हस्बैंड को स्टोरी सुनाती थी और अलग-अलग कैरेक्टर्स को डिस्क्राइब करती थी, वो बहुत एक्सक्विसिट थे, यानी बहुत लवली, बहुत प्यारे तरीके से हर चीज़ को डिस्क्राइब करती थी।
Tolerant in her judgments, tolerant यानी ओपन माइंडेड, जो भी वो जज करती थी, जो भी अपने हस्बैंड को देखती थी, समझती थी, उसमें टॉलरेंट थी यानी काफ़ी ओपन माइंडेड थी और बर्दाश्त करने की भी शक्ति थी उसमें। इंजीनियस इन हर इंसिडेंट्स, जो भी इंसिडेंट्स, जो भी छोटे मोटे किस्से वो अपनी स्टोरी में सुनाती थी, वो सुनाते वक्त भी बहुत इंजीनियस थी यानी काफ़ी क्रिएटिव, काफ़ी क्रिएटिव तरीके से सुनाती थी, बोरिंग नहीं तरीके से नहीं सुनाती थी उसको। Advanced in her morality, morality यानी सही चीज़ करना, तो जो भी वो कर रही थी, जो भी वो बर, ब, सही चीज़ फॉलो कर रही थी अपने पति को अपना करने के लिए, उसमें बहुत एडवांस थी, उसको पता था मुझे क्या करना है। Vivid in her delineations of the character, vivid का मतलब रियलिस्टिक, तो डेलिनिएशंस का मतलब क्या होता है, डिस्क्रिप्शंस। तो जो भी कैरेक्टर क्या जो भी स्टोरी का हीरो हीरोइन के बारे में वो डिस्क्राइब कर रही है, यानी डेलिनिएशंस यानी डिस्क्रिप्शंस दे रही थी वो, उसको बहुत विविडली दे रही थी, काफ़ी विविड थे यानी काफ़ी रियलिस्टिक थे, यानी राजा को उसके कैरेक्टर्स के बारे में सुन के ऐसा लग रहा था कि ऐसे लोग शायद रियलिटी में ऐसे एग्जिस्ट करते हैं, इतना अच्छे से उसने स्टोरी टेलिंग करी अपने हस्बैंड को। Expert in her knowledge of three oriental capitals, ये थ्री ओरिएंटल कैपिटल्स, ये पूर्वी देशों के, के बारे में उसको एक्सपर्ट नॉलेज था, काफ़ी एक्सपर्ट थी वो। It was yet on none of these gifts that she relied when trying to save her life from the intolerable husband. अब देखिए इतनी सारी चीज़ें पॉजिटिव यानी बेस्ट चीज़ें थी उसके अंदर, लेकिन फिर भी ये सारी चीज़ें उसने यूज़ जब करी तब भी वो अपनी लाइफ नहीं बचा पाती अपने इनटॉलरेबल हस्बैंड से, यानी कि बर्दाश्त ना किए जाने वाले पति से अपनी लाइफ को वो इन सब चीज़ों को यूज़ करके नहीं बचा पाई। तो फिर ऐसी कौन सी चीज़ उसने यूज़ करी जिससे उसने लाइफ अपनी बचाई? दे वर बट इंसिडेंटल, यानी ये सारी चीज़ यूज़ तो हुई थी जब वो स्टोरी बता रही थी अपने हस्बैंड को, बट इंसिडेंटल थी, कहीं कहीं छोटे छोटे इंसिडेंट, कहीं कहीं छोटी छोटी जगहों पर ये चीज़ उसके काम आई, जो कि बड़ी बड़ी चीज़ें लेकिन कहीं कहीं काम आई। She only survived because she managed to keep the king wondering about what would happen next. वो सिर्फ अपनी लाइफ इसीलिए बचा पाई क्योंकि उसने अपने किंग, अपने राजा, अपने पति को इस तरीके से बस मैनेज किया कि वो सिर्फ वंडर करता रहे, वो सिर्फ हैरान होता रहे कि अब आगे क्या होगा, what will happen next in the story. और जब सबसे वो पॉइंट आ जाता था कि जब सब सस्पेंस खुलने ही वाला होता था, उस टाइम वो सो जाती थी ताकि वो उसको मारे ना, इस जानने की क्यूरियोसिटी में कि अगले दिन ये मुझे स्टोरी सुनाएगी तो आगे मैं स्टोरी सुन पाऊंगा। और तब तक करती रही जब तक उसने, जब तक उसके पति ने उसको एक्सेप्ट ना कर लिया अपनी क्वीन के तौर पे।
Each time she saw the sun rising, she stopped in the middle of a sentence and left him gaping. तो हर वक्त जब उसने देखा कि सन रात में स्टोरी सुनाना स्टार्ट करती थी और जैसे ही सनराइज यानी सुबह की पहली किरण निकलती थी, वो मिडिल ऑफ द सेंटेंस यानी बोलते बोलते वाक्य के बीच में ही रुक जाती थी। एंड लेफ्ट हिम गेपिंग, और वो ऐसे ही करता रहता था कि अब क्या होगा, अरे ये तो सो गई। At this moment Shahrazad saw the morning appearing and discreet was silent. अब ये जो लाइन है पूरी, ये जो पूरी लाइन है यहाँ तक, this uninteresting little phrase is the backbone of the 1001 Nights. यानी जो ये बड़ी सी किताब थी 1001 अरेबियन नाइट्स, यहाँ पे अरेबियन आना चाहिए, बुक में लिखा नहीं है। ये जो किताब थी ये पूरी लाइन जो है वहीं से निकाल के यहाँ चिपका के आपको बताइए कि इसी मोमेंट पे जब सुबह सूर्योदय होता था, शहरजाद देखती थी कि मॉर्निंग हो रही है, वो डिस्क्रीट यानी केयरफुल टू अवॉइड समथिंग, बहुत केयरफुली अपने हस्बैंड को अवॉइड करते हुए बिल्कुल साइलेंट हो जाती थी और सो जाती थी, ठीक है। और यही जो चीज़ थी वो बैकबोन थी पूरी स्टोरी की, यानी रीढ़ की हड्डी थी, मेन चीज़ थी। इसी की वजह से उसने अपनी जान भी बचाई और अपने हस्बैंड को अपना भी बना पाई। The tape worm by which they are tied together and which the life of a most accomplished princess was preserved. तो बोल रहे हैं कि यही बैकबोन थी स्टोरी की और यही है वो टेप वर्म, यानी यही वो चीज़ थी जिसने विच आर टाइड टुगेदर, जिसकी वजह से उसने खुद को और अपने पति को एक दूसरे से जोड़ के टाई करके रखा अंत तक। और फाइनली उसने, उस प्रिंसेस ने, शहरजाद ने अपनी लाइफ प्रिजर्व कर ली, यानी बचा ली। Okay, we are like Shahrazad's husband in that we want to know what happens next. तो ऑथर आप कहते हैं कि वी यानी हम सब भी, यानी हम सब भी शहरजाद के पति जैसे हैं, यानी उस किंग जैसे ही हैं, और हर वक्त सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि व्हाट हैपेंस नेक्स्ट, आगे क्या हुआ या आगे क्या होगा या आगे क्या होने वाला है, बस यही जानने के हम लोग भी इसमें लगे रहते हैं। दैट इज यूनिवर्सल. और ये जो चीज़ है हमारे अंदर, ये जो क्वालिटी है ये यूनिवर्सल है, यानी हर जगह ऐसा ही होता है। किसी को कोई आप एक कोई चीज़ बता के बिल्कुल चिंगारी लगा के छोड़ दो तो वो तो बोलेगा ना आग लगाओ भाई, बताओ मुझे क्या हुआ आगे का। तो यूनिवर्सल चीज़ है। And that is why the backbone of a novel has to be a story. और इसी वजह से एक नॉवल की जो रीढ़ की हड्डी है, जो बैकबोन, जो सबसे मेन चीज़ है, वो स्टोरी ही है। स्टोरी अच्छी होगी अगर नॉवल की तो पूरी नॉवल ही आपकी सक्सेसफुल जाएगी। Some of us want to know nothing else. हम में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कुछ भी नहीं जानना लाइफ में, नथिंग एल्स की क्या कुछ भी नहीं जानना, लाइफ से बहुत परे। There is nothing in us but primeval curiosity.
और हम में कुछ भी नहीं है, हम अपने आप को तीस मार खान समझते हैं, हम में कुछ भी नहीं है, खाली प्राइमेवल क्यूरियोसिटी है। प्राइमेवल यानी अनरीजनिंग, ऐसी चीज़ों की क्यूरियोसिटी, ऐसी चीज़ों को जानने की इच्छा जो अनरीजनिंग है, जिसका कोई रीज़न ही नहीं है, बस हमें जानना है। अरे तुम्हारा कोई मतलब है नहीं, बस जानना है क्या हुआ, क्या हुई थी उस दिन, क्या गॉसिप हुई थी उन दोनों आंटियों की, मुझे तो जानना है। हमारे अंदर वो चुल है बस। एंड कॉन्सिक्वेंटली, और इन सब का कॉन्सिक्वेंटली यानी एज अ रिजल्ट, इन सब का रिजल्ट क्या निकलता है, our other literary judgments are ludicrous. हमारे दूसरे लिटरेरी जजमेंट्स यानी किसी के ऊपर हम जज कर रहे हैं, सही गलत का फैसला निकालने की कोशिश कर रहे हैं, इन सब वजह से यानी बेतुकी की क्यूरियोसिटी अपने अंदर रखने की वजह से हमारे दूसरे जजमेंट्स लुडिक्रस हो जाते हैं, यानी फूलिश, हम बेवकूफ़ी वाले डिसीजंस ले लेते हैं, समझदारी के डिसीजंस या रीजनेबल डिसीजंस नहीं लेते, अनरीजनेबल डिसीजंस ले लेते हैं। And now the story can be defined. और अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इस, इस ऐसे में हम स्टोरी शब्द को डिफाइन कर सकते हैं, यानी इसकी परिभाषा बता सकते हैं, जो कि है it is a narrative of events arranged in their time sequence, dinner coming after breakfast, Tuesday coming after Monday, decay after death and so on. तो स्टोरी क्या होती है? स्टोरी एक नैरेटिव होती है, यानी कोई इंसान इसको नरेट करता है, यानी सुनाता है कहानी रूप में। तो ये एक नैरेटिव है, events arranged in the time sequence, यानी जो भी इवेंट्स, जो भी चीज़ें हुई अपने टाइम सीक्वेंस पे कि सबसे पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, ये हुआ, पूरे टाइम सीक्वेंस में जो भी इवेंट्स हुए उन सबको जब अरेंज करके किसी को सुनाते हो कहानी फॉर्म में, बस वही स्टोरी है। और एग्जाम्पल दिए जैसे डिनिंग, डिनर कमिंग आफ्टर ब्रेकफास्ट। भाई जो डिनर होता है वो हमेशा ब्रेकफास्ट के बाद ही आता है। सबसे पहले आप डिनर खाते हो, फिर लंच खाते हो, फिर ब्रेकफास्ट खाते हो। ट्यूसडे कमिंग आफ्टर मंडे, भाई सबसे पहले मंडे आता है, फिर ट्यूसडे आता है, फिर वेंसडे आता है। डीके आफ्टर डेथ, यानी डेथ के बाद, इंसान की मौत के बाद उसका शरीर डीके हो जाता है, सड़ जाता है और फिर उसको हमको जलाना पड़ता है। पहले ही तो नहीं जला देंगे ना जिंदा आदमी को, एंड सो ऑन। और ऐसे कई एग्जाम्पल जो बताते हैं कि सीक्वेंस में होनी चाहिए चीज़ें। तो बेसिकली यहाँ पर टाइम सीक्वेंस के बारे में बात आई। सबसे पहली चीज़ जो हमने पढ़ी थी वो हमने पढ़ा था सस्पेंस होना ज़रूरी है। सॉरी, सबसे पहले हमने पढ़ा था कि अच्छी स्टोरी होना ज़रूरी है एक नॉवल में, फिर सस्पेंस होना ज़रूरी है ताकि लोग बोर ना हो, और तीसरी चीज़ आ गया अब टाइम सीक्वेंस, यानी जो भी चीज़ें हो रही हैं स्टोरी में उसका एक टाइम सीक्वेंस होना चाहिए कि सबसे पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, नहीं तो लोग कंफ्यूज हो जाएंगे आपकी स्टोरी पढ़ के कि कहाँ शुरू किया था, फिर क्या था बीच में, मुझे तो कहानी समझ ही नहीं आई, अरे अंत में क्या हो गया पता ही नहीं पड़ा, वो चीज़ होता है। तो थर्ड चीज़ अब वो बा-, बोल रहे हैं टाइम सीक्वेंस के बारे में आपकी स्टोरी में।
Qua story, it is only, it can only have one merit, that of making the audience want to know what happens the next. अब जो क्वा स्टोरी होती है, यानी पुराने ज़माने की वो प्राचीन कथाएं जो होती हैं, जब भी हम वो स्टोरी सुनते हैं, इस उसका कोई मेरिट यानी कोई एडवांटेज नहीं है, लेकिन सिर्फ एक ही एडवांटेज है उसका, उसका सिर्फ एक ही एडवांटेज है कि जब हम कोई ऑडियंस उस कहानियों को सुनती है, उनको सिर्फ यही जानना रहता है कि फिर क्या हुआ था, कि अरे शिव जी आए थे, अच्छा फिर उन्होंने क्या किया, फिर कैसे मारा, ऐसे करके उसको कैसे किया, अरे फिर गणेश जी आए थे। तो लोगों को सिर्फ सुनना है कि उसके बाद क्या हुआ था, सिर्फ यही एक एडवांटेज है इन तरीके की कहानियों का। एंड कन्वर्सली, कन्वर्सली का मतलब ऑन द कॉन्ट्ररी, अगर इसके ऑपोजिट हम बात करें, यानी एडवांटेज की हमने बात कर ली, अब अगर हम डिसएडवांटेज की अगर बात करें, it can only have one fault, इन तरीके की कहानियों में सिर्फ एक ही फॉल्ट हो सकता है, that of making the audience not want to know what happens next. अगर आपने ऑडियंस को इस तरीके से गुमराह कर दिया स्टोरी में कि वो जानना ही नहीं चाहते कि आगे क्या होगा स्टोरी में, तो यानी ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है क्योंकि वो बोर हो रहे हैं। ठीक है, these are the only two criticisms that can be made on the story. और स्टोरी की अगर मैं बात करें तो सिर्फ ये दो ही क्रिटिसिज्म्स या ये दो ही चीज़ें हैं जो हम बता सकते हैं, यानी एक स्टोरी के सिर्फ दो ही पहलू हो सकते हैं, या तो पब्लिक बोर हो रही है और नहीं जानना चाहती कि आगे आपकी स्टोरी में क्या होने वाला है, या तो पब्लिक बहुत इंटरेस्टेड है, क्यूरियस है जानने के लिए कि व्हाट विल हैपन नेक्स्ट। बस यही दो पहलू हैं एक कहानी के। It is the lowest and simplest of literary organisms. और अगर लिटरेरी ऑर्गेनिजम्स लिटरेचर की, साहित्य की बात करें तो सबसे लोएस्ट और सबसे सिंपल चीज़ है, इससे सिंपल कुछ नहीं है स्टोरी के बारे में। Yet it is the highest factor common to all the very complicated organisms known as novels. और अगर हम नॉवेल्स की बात करें, ठीक है, स्टोरी के सिर्फ दो पहलू हैं, लेकिन और ये सबसे चीज़ सिंपल भी है, लेकिन ये सबसे हाईएस्ट फैक्टर भी है जो सारी नॉवेल्स में कॉमन है कि भाई स्टोरी होना तो ज़रूरी है। भाई स्टोरी होगी तभी तो लोग ये बोल पाएंगे कि हम बोर हो रहे हैं या हम बहुत इंटरेस्टेड हैं आपकी स्टोरी में। लेकिन नॉवेल में कोई कहानी ही नहीं होगी, कोई शुरुआत से लेके एंड तक कोई प्रॉपर टाइम सीक्वेंस ही नहीं होगा, तो कहानी नहीं होगी तो फिर लोग क्या ही बोल लेंगे कि बोर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। समझ ही नहीं आई लोगों को, समझ नहीं आ रही, यानी इंटरेस्टेड भी नहीं है, बोरिंग भी नहीं है, दोनों ही पहलू गायब हो जाएंगे ना। तो स्टोरी होना बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी नॉवेल में। When we isolate the story like this from the nobler aspects through which it moves and hold it out on forceps, wriggling and interminable, the naked worm of time, it presents an appearance is both unlovely and dull.
अब मतलब समझो, सबसे पहले आइसोलेट का मतलब क्या होता है? आइसोलेट का मतलब होता है सेपरेट कर देना। एक चीज में से किसी दूसरी चीज को आइसोलेट कर दिया, यानी आपने निकाल के अलग करके रख लिया। रिगलिंग का मतलब, फॉरसेप्स का मतलब क्या होता है? ये जो आप इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं ये यूजुअली डॉक्टर्स यूज करते हैं किसी चीज़ को निकालने के लिए, और जब वो निकालते हैं तो वो चीज़ रिगल कर रही होती है इन फॉरसेप्स में, यानी इन चिमटों में, यानी हिल रही होती है, इस तरीके से हिल डुल रही होती है, उसको रिगलिंग कहते हैं। Moving with twists and turns. For example मैंने ये लिया और कोई कीड़ा पकड़ लिया, तो कीड़ा कैसे कैसे हिली उसमें हिलेगी, उसको रिगलिंग बोलते हैं। एंड इंटरमिनेबल, इस शब्द का मतलब क्या है? नेवर एंडिंग, कोई ऐसी चीज जिस, जिसका अंत ही नहीं आ रहा, चलती जा रही है चलती जा रही है। अब मतलब समझो, अगर हम स्टोरी को, कहानी को आइसोलेट कर देंगे, यानी सेपरेट कर देंगे, अलग कर देंगे उसके नोबलर एस्पेक्ट से, यानी गुड एस्पेक्ट्स, जो भी उसके अंदर अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ हैं, अच्छे मॉरल्स हैं, अच्छे अच्छे शब्द हैं, मीनिंग है, <clears throat> जिसकी वजह से एक पूरी स्टोरी चल रही है, जिसकी वजह से लोग इंटरेस्टेड है उसको पढ़ने के लिए, अगर स्टोरी को ही उस चीज, इन सारी अच्छी चीज़ों से अलग कर देंगे हम, यानी जैसे फोरसेप्स एंड टोंग से आपने स्टोरी को अलग कर दिया तो स्टोरी अलग पड़ी हुई है और वो अलग पड़ा है नॉवल, तो क्या होगा? वो रिगल करेगा और इंटरमिनेबल होगा, like a naked worm of time. यानी जो कहानी आपने निकाल दी, सेपरेट कर दी आपने नॉवल में से, वो उस नेकेड वर्म, उस कीड़े की तरह जो कभी कपड़े नहीं पहनता ऑब्वियसली, उसकी तरह हो जाएगा जो हिलता डुलता रहेगा और नेवर एंडिंग होगा, यानी कभी आपकी स्टोरी खत्म ही नहीं होगी। यानी यहाँ ये बोलना चाह रहे हैं कि अगर आपने स्टोरी में कोई टाइम एस्पेक्ट नहीं दिया कि कहाँ स्टोरी चालू हुई कहाँ ख़त्म हुई, तो आपकी स्टोरी एक तरीके से नेवर एंडिंग हो जाएगी, इंटरमिनेबल, कोई अंत ही नहीं होगा, बस चलती जा रही है, एक स्टोरी का पार्ट, फिर दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, चौथा पार्ट, ऐसा नहीं होता। शुरू से लेके एक अंत होना इंपॉर्टेंट है, तभी लोग ट्रैक पर रहेंगे आपकी स्टोरी पढ़ते वक्त, और नहीं होगा तो आपकी स्टोरी अनलवली और बहुत ज़्यादा डल हो जाएगी बिना टाइम एस्पेक्ट के। But we have much to learn from it, लेकिन फिर भी हमें, हमें स्टोरी से बहुत कुछ सीखने के लिए अभी है। Let us begin by considering it in connection with daily life. अब इस स्टोरी के बारे में, ये टाइम सीक्वेंस के बारे में जो हर स्टोरीज में होता है, इसको कनेक्ट करते हैं हमारे डेली लाइफ से और पढ़ने की कोशिश करते हैं कि कैसे डेली लाइफ से जब हम टाइम को कनेक्ट करते हैं तो क्या हमारी लाइफ में इंपॉर्टेंस होती है टाइम की। Daily life is also full of the time sense. हमारे डेली लाइफ भी टाइम सेंस से बहुत ज़्यादा क्या है, फुल ऑफ है, यानी भरी हुई है। अरे टाइम हो गया जल्दी खाना खाना है, अरे टाइम हो गया सोना है, अरे टाइम हो गया ऑफिस जाना है, ऐसा होता है। We think one event occurs after और before another, the thought is often in our mind. हमें ऐसा लगता है कि कोई चीज़ इसके बाद होगी, यानी मुझे, मुझे अभी डिनर खाना है तो यानी पहले लंच तो कर लूँ, लंच करूँगी तो ही तो डिनर कर, कर पाऊँगी। अरे मुझे नहाना है, अरे पहले ब्रश तो कर लूँ, ब्रश करूँगी तो ही तो नहा पाऊँगी। हमें ऐसा लगता है कि जो चीज़ें हो रही हैं वो दूसरी चीज़ों के पहले होगी या उसके बाद होगी, यही सब चीज़ें हमारे माइंड में रहती है। And much of our talk and action proceeds from that assumption. और जो भी हमने अजम्पशन करके रखा है, जो भी हमने अनुमान लगा के रखा है कि अभी हमको ये करना है, ये करना है, वो सारी चीज़ें मच ऑफ आवर टॉक, हमारी बातें भी मोस्ट ऑफ उन चीज़ों से रिलेटेड रहती है। फॉर एग्जाम्पल, मम्मी जल्दी खाना लगा दो मुझे ऑफिस जाना है, यानी खाना लगा दो, खाना खाऊँगी तो ऑफिस जाऊँगी, टाइम हो गया क्योंकि ऑफिस जाने का। तो हमारी बातें भी इन सब डेली लाइफ में टाइम से ही रिलेटेड होती हैं। Much of our talk and action but not all, there seems something else in life besides time. हमारी मच ऑफ आवर टॉक, कई सारी हमारी बातें, सारी ही नहीं बट कुछ बातें टाइम से हटके भी होती है। बिसाइड्स टाइम यानी टाइम से रिलेटेड कुछ बातें होती हैं और कुछ टाइम से हटके भी बातें हम करते हैं। जैसे something which may conveniently be called value, यानी कुछ चीज़ें वैल्यू से रिलेटेड है, यानी मूल्य से रिलेटेड है, जिसको मैं वर्थ भी बोल सकती हूँ। Something which is measured not by minutes और आवर्स, यानी ये जो वैल्यू एस्पेक्ट है इसको आप मिनट्स या आवर्स से मेजर नहीं कर सकते। टाइम को आप बता सकते हो हाँ इतने मिनट हो रहे हैं, इतने आवर्स हो रहे हैं, इतने घंटे बचे हैं, लेकिन वैल्यू जो एस्पेक्ट है इसको आप मेजर नहीं कर सकते मिनट्स एंड आवर्स में। फॉर एग्जाम्पल, मुझे ऑफिस जाना है, ये मैंने बता दिया मेरा टाइम एस्पेक्ट कि मुझे 3 बजे ऑफिस जाना है। क्यों जा रही हूँ वहाँ, क्या वर्थ इट है, क्या मेरा यूज़ का है ऑफिस जाना? यस, जाऊँगी, काम करूँगी, पैसे कमाऊँगी तो ही तो अपना घर चला पाऊँगी। तो जो भी मैं करती हूँ जिस भी टाइम पर, उसको ये ज़रूर देखती हूँ कि क्या वो मेरे वैल्यू का है, क्या वो मेरे वर्थ इट का है, क्या वो मेरे यूज़ का है। अगर यूज़ का है तो यस मैं वो काम करूँगी, नहीं है तो आई विल नॉट डू. चाहे फिर वो आप मुझे किसी भी कन्वीनियंट टाइम पे बुला लो, मैं नहीं करूँगी अगर मेरी कोई वैल्यू या मेरे उसमें कोई यूज़ की चीज़ उससे जुड़ी होगी नहीं होगी तो। अंडरस्टूड? तो अब यहाँ पे वैल्यू एस्पेक्ट की बात हो गई है टाइम के अलावा भी। बट बाय इंटेंसिटी, अब ये जो लाइन है ये पिछले ही सेंटेंस का कंटिन्यूएशन है कि ये जो वैल्यू है ये एक ऐसी चीज़ है जिसको मैं मिनट्स और टाइम में नहीं कर सकती मेजर, बट बाय इंटेंसिटी, लेकिन मैं इस वैल्यू को किससे मेजर कर सकती हूँ, किससे नाप तोल कर सकती हूँ, इंटेंसिटी से, यानी स्ट्रेंथ, कितनी ताकत है, कितनी सीरियसनेस है।
इस काम को करने में यूज़ है कि नहीं है, उस चीज़ से मेजर मैं कर सकती हूँ। So that when we look at our past it does not stretch back evenly but piles up into a few pinnacles. Pinnacles क्या होता है? The highest peak of a mountain, here the most successful point. ये माउंटेन है जिसका ये हाईएस्ट पॉइंट है, इसको पिनाकल कहते हैं। ये जो पॉइंट है इसको पिनाकल कहते हैं। तो यहाँ बोल रहे हैं कि जब भी हम अपने पास्ट में, अपने इतिहास में देखते हैं तो हम ज़्यादा स्ट्रेच बैक नहीं होते और ये देखते हैं कि हमने पिनाकल्स यानी मोस्ट सक्सेसफुल टॉप के पॉइंट्स लाइफ में अचीव किए हैं कि नहीं किए हैं। And when we look at the future, और जब हम अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, it seems something's a wall. हमें ऐसा लगता है कि अरे अब ये काम हम कैसा करें, हमारे सामने ऐसा लगता है कोई बहुत बड़ी दीवार खड़ी है। पास्ट में देखते हैं तो ऐसा लगता है हमने तो पूरा माउंटेन क्रॉस करके बिल्कुल पिनाकल पे टॉप पे पहुंच गए, लेकिन कोई चीज़ अगर हम अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, यार मैं कैसे करूँगी, मेरे पास इतने पैसे नहीं है, अरे मेरे पास तो जॉब नहीं है, तो मुझे चीज़ें ऐसा लगता है बहुत बड़ी चीज़ें, ऐसा लगता है कोई दीवार खड़ी है, मैं कैसे क्रॉस करूँगी इस दीवार को। समटाइम्स अ क्लाउड, कोई घना काला बादल लगता है मुझे कभी-कभी कि अरे फ्यूचर में कैसे करूँगी यार, मेरे पास तो, मेरे ऊपर तो दुख के काले बादल छा गए। समटाइम्स अ सन, कभी-कभी मैं, मुझे लगेगा कि जैसे सन की तेज़ धूप में आप नहीं जा सकते, पैर जलते हैं, गर्मी लगती है, वैसे ही फ्यूचर में कोई चीज़ आपको ऐसा लगता है कि इम्पॉसिबल है, तो वो सन की तपत जितना आपको डिफिकल्ट लगता है। But never a chronological chart, लेकिन आपके पास उसका कोई क्रोनोलॉजिकल चार्ट नहीं है, यानी इन अ सीरियल ऑर्डर और सीक्वेंस। आपके पास सीक्वेंस में नहीं है कि फ्यूचर में मुझे ये पहले करूंगी या ये करूंगी, क्योंकि वैसा जैसा हम सोचते हैं वैसा कभी होता नहीं है। तो यहाँ पे आप प्रेजेंट में खड़े हो और पास्ट में आपने क्या अचीव कर लिया उसके बारे में बात हो रही है, और फ्यूचर में क्या चीज़ें करने से पहले आपको डिफिकल्टीज फेस होने को मिलती है लाइफ में, उसके बारे में यहाँ पर आपकी बात हो रही है। Neither memory nor anticipation is much interested in father time. Past की जो आपकी मेमोरी है, जो भी आपने पास्ट में भूतकाल के बारे में आपने जो मेमोरी सोच के रखी है, या एंटिसिपेशन, एंटिसिपेशन यानी प्रेडिक्शन ऑफ फ्यूचर, जो भी चीज़ आप अपने आने वाले भविष्य के लिए प्रेडिक्ट कर रहे हो, अज्यूम कर रहे हो कि हाँ मैं ऐसा करूँगी, आ, पहले मैं काम करूँगी, जॉब कर लूँगी, फिर शादी कर लूँगी, फिर उसके बाद मैं अपना एक घर खरीद लूँगी, जो भी चीज़ें आपने अपने बारे में सोच के रखी हैं, is much interested in father time. ये सारी चीज़ें फादर टाइम से इंटरेस्टेड है। फादर टाइम कोई पापा का टाइम के बारे में यहाँ बात नहीं हो रही, फादर टाइम यानी कि यहाँ पे टाइम को, समय को बोला गया आपका फादर, पिता रूपी समय, जिसमें पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर सब आ जाता है।
तो वो कह रहे हैं कि जब आप अपनी मेमोरी जो पास्ट से रिलेटेड है और जो एंटिसिपेट कर रहे हो फ्यूचर के लिए, अपने प्लान्स प्रिडिक्ट कर रहे हो, वो किससे किससे इंटरेस्टेड है, किससे जुड़े हुए हैं? फादर टाइम से, यानी उस समय से जुड़े हुए हैं जो आपने पहले किया है और जो आने वाले समय में आप करने वाले हो। एंड ऑल ड्रीमर्स, और जितने भी लोग जो दिन रात ड्रीम करते रहते हैं, सपने देखते रहते हैं, आर्टिस्ट यानी जितने भी पेंटर्स और कलाकार लोग हैं, जितने भी लवर्स हैं कि हाँ मुझे इस लड़के से या इस पर्टिकुलर लड़की से मैं लव करता हूँ या करती हूँ, partially delivered from his tyranny. ये सब लोग अपने एक्शंस का जो डिसीजंस हैं किससे लेते हैं? टायरनी से लेते हैं, यानी कि cruel rule of time. Time का एक क्रूअल रूल है, टाइम बोलेगा तो वो चीज़ पॉसिबल होगी, समय के साथ हर चीज़ होती है। टाइम नहीं बोलेगा या टाइम नहीं डिसाइड करेगा तो आपका वो काम भी नहीं होगा, चाहे वो लवर हो, आर्टिस्ट हो, आप हो, कोई भी हो। He can kill them but he can not secure their attention. Time किसी की ड्रीम्स को किल कर सकता है। कभी कभी होता है मैं कितनी बार सीए करने की कोशिश करी, मेरा क्लियर ही नहीं हो रहा, एग्जाम क्लियर ही नहीं हो रहा, तो टाइम आपकी ड्रीम्स को किल कर सकता है, लेकिन आपका अटेंशन नहीं लेके बैठ सकता कि नहीं मेरे पे अटेंशन करते रहो, आप तो अपने सीए की प्रिपरेशन करते रहो, सही टाइम पे होगा जो होगा, कितने अटेम्प्ट्स कर लो आप। And at the very moment of doom, doom का मतलब डिस्ट्रक्शन एंड डेथ, वो समय जब अंत काल आ गया है, जब सबकी डेथ हो रही है, डिस्ट्रक्शन, जब सब बर्बाद हो रहा है, दुनिया खत्म हो रही है, जब वो मोमेंट आ जाएगा, when the clock collected in the tower its strength and struck, they may be looking the other way. जब वो समय आ जाएगा जब क्लॉक होगी, ये जो ये जो टावर दिख रहा है इसको क्लॉक टावर बोलते हैं, इसमें क्लॉक होती है, जब ये अपना घड़ी का कांटा स्ट्रक करे, करेगा उस पर्टिकुलर टाइम पे, जब दुनिया का अंत आने वाला होगा, अपनी स्ट्रेंथ से यानी अपनी पूरी ताकत से घड़ी का कांटा आएगा उस समय पे, they may be looking the other way. They कौन? ये आर्टिस्ट, ये लवर्स, ये पूरे ड्रीमर्स, ये पूरी दुनिया के लोग, फिर भी वही सब सोच रहे होंगे, ये नहीं सोच रहे होंगे कि टाइम अब खत्म हो गया, अब क्या अपने बारे में सोच रहे हो, अंत आ गया है, खत्म हो गई दुनिया, अब क्या ही कर लोगे, क्योंकि सब कुछ फादर टाइम से रिलेटेड है, यानी पिता रूपी समय जो है ये सब कुछ ये डिसाइड करता है आपकी लाइफ में। ओके, सो डेली लाइफ बात करते हैं अब वापस से उस डेली लाइफ पे जहां हम पढ़ रहे थे। Whatever it may be really is practically compose of two life. तो जो हमारी डेली लाइफ है, जो भी बात हो रही है हमारी डेली लाइफ में, वो प्रैक्टिकली अगर आप देखो तो टू लाइफ्स हैं हमारी। एक जिंदगी में हम दो जिंदगियां जी रहे हैं। द लाइफ इन टाइम, वो जिंदगी जो हम टाइम को बेसिस बना के चल रहे हैं कि इस पर्टिकुलर टाइम पे मुझे ये करना है, अभी ये करना है, अभी ये करना है, इस टाइम पे शादी करनी है, इस टाइम पे घर खरीदना है, इस टाइम पे जॉब करनी है। एक ज़िंदगी हमारी डेली लाइफ की तो ये चल रही है जो टाइम्स से रिलेटेड है पूरी। And the life by values, और दूसरी चीज़ जो वैल्यूज से चल रही है, यानी ये काम मैं इतने बजे करूँगी तो मतलब मेरे काम का है कि नहीं है काम, इतने पैसे मुझे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, पैसे नहीं मिल रहे, अरे भाई मैं अपना टाइम क्यों वेस्ट करूँ, चलो नहीं कर रही, दूसरा काम कर लूँगी। तो बेसिकली जो आपकी डेली लाइफ है वो दो एस्पेक्ट्स पे चल रही है, पहली है टाइम और दूसरी है वैल्यू। अगर आप वैल्यू या वर्थ समझ रहे हो किसी चीज़ को करने की तो ही कर रहे हो एक पर्टिकुलर टाइम पे, नहीं तो नहीं करोगे। And our conduct reveals a double allegiance. हमारा जो कंडक्ट है यानी जो हमारा बिहेवियर है, जो भी हम डेली लाइफ में बिहेव कर रहे हैं, वो क्या रिवील करता है, क्या दर्शाता है, एक double allegiance. Double allegiance, allegiance का मतलब क्या, commitment to a superior thing या लॉयल्टी। जब आप लॉयल हो किसी ऊपरी चीज से या आपसे कोई ऊंची चीज है उससे आप लॉयल हो यानी कनेक्टेड हो, कमिटेड हो, उससे एलिजेंस कहते हैं। तो यहाँ पे दो एलिजेंस की बात हो रही है, पहला है टाइम और दूसरा है वैल्यू। तो जो हमारी लाइफ में, ये हमारी लाइफ है, हम इससे लॉयल हैं, इससे जुड़े हुए हैं, कनेक्टेड हैं, कमिटेड है हम, हम लोग लाइफ से। जब तक मौत नहीं आ रही तब तक लाइफ है हमारे पास, और जब तक लाइफ है हम डबल एलिजेंस से जिएंगे, यानी दो फैक्टर साथ लेके जिएंगे, पहला टाइम और दूसरा वैल्यू। सब चीज़ टाइम पे करेंगे और उसी टाइम पे और, अ, करेंगे तब जब उस टाइम पे करने वाली चीज़ से हमको कोई वैल्यू, कुछ फ़ायदा, कुछ यूज़ मिलेगा, तभी करेंगे, नहीं तो नहीं। I only saw her for five minutes but it was worth it. अब इन्होंने एग्जाम्पल दिया है, एक ही सेंटेंस में आपको बताएंगे एक वैल्यू भी और टाइम भी। तो ये एक सेंटेंस का एग्जाम्पल है। मैंने सिर्फ उस लड़की को पाँच मिनट के लिए देखा, पर जितना भी देखा वो वर्थ इट था, यूजफुल था भैया, मतलब जितना भी देखा वर्थ था भाई, पैसा वसूल था। There you have both allegiances in a single sentence. अब इस सेंटेंस में आपको सिंगल सेंटेंस में दोनों एलिजेंस समझ में आएंगे। कितनी देर के लिए देखा लड़की को, फाइव मिनट्स। तो ये आ गया अब कौन सा पहला allegiance, time. It was worth it, और जितना भी देखा वो वर्थ इट था भाई, मतलब पैसा वसूल। शी वॉज वेरी प्रिटी, पैसा वसूल, वर्थ इट था। उसको पाँच मिनट भी देखना, मेरा पाँच मिनट ज़ाया नहीं गया, मैंने अपने पाँच मिनट को समझो यूज़ किया। तो यानी आपने वैल्यू देखी कि मेरा टाइम वेस्ट तो नहीं गया, पाँच मिनट नहीं गया भाई, वर्थ इट था। तो एक ही सेंटेंस में आपको टाइम और वैल्यू दोनों डबल एलिजेंस मिल रहे हैं। And what the story does is to narrate the life in time. और जो स्टोरी हम पढ़ते हैं वो क्या करती है, वो हमको नरेट करती है, बताती है लाइफ के बारे में इन टाइम, यानी थोड़े ही टाइम में। एक किताब मान लीजिए चार दिन चल सकती है या चार महीने भी चल सकते हैं, तो एक पर्टिकुलर टाइम में आपको लाइफ के बारे में बताती है एक स्टोरी, क्योंकि मॉरल ऑफ the story यानी कुछ ना कुछ सीख दे के जाती है स्टोरी भी आपको।
And what the entire novel does, novel यानी एक बड़ी किताब जिसमें बहुत सारे चैप्टर्स, अलग-अलग स्टोरीज होती हैं। ये तो स्टोरी का बता दिया कि स्टोरी क्या करती है, ये जो पूरी नॉवल, जो पूरी किताब है वो क्या करती है। If it is a good novel, अगर वो एक गुड नॉवल होगी, is to include the life by values. अगर आप एक अच्छी नॉवल पढ़ रहे हो तो वो आपको लाइफ के बारे में बताएगी बताएगी, जो कि ऑब्वियसली टाइम से रिलेटेड होता है, बट वैल्यूज सिखाते हुए, यानी आपको मॉरल ऑफ द स्टोरीज सिखाते हुए, क्या लेसन मिला, क्या सीख मिली स्टोरी से, ये भी सिखाएगी as well. Using devices hereafter, devices का मतलब एग्जाम्पल्स, आपको अलग-अलग एग्जाम्पल्स बताएगी अपनी स्टोरी में वो नॉवल, जिससे हमको सीख मिले, समझे हम कि, कि लाइफ में हर चीज़ हम टाइम से तो कर रहे हैं लेकिन उसकी वैल्यूज़ क्या हैं। Uh, hereafter to be examined, it also pays a double allegiance. और जो स्टोरी होती है ना वो भी आपको एक डबल एलिजेंस देती है। क्यों? क्योंकि स्टोरी आपको टाइम एस्पेक्ट सिखाती है और नॉवल जिसके अंदर स्टोरी होती है वो आपको वैल्यूज सिखाती है। तो बेसिकली हमने अब क्या-क्या पढ़ा, हमने यहाँ पे सस्पेंस के बारे में पढ़ा, हमने टाइम एस्पेक्ट के बारे में पढ़ा, हमने वैल्यू एस्पेक्ट के बारे में पढ़ा और स्टोरी टेलिंग। और हमने शुरू में पढ़ी कि स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टोरी होगी तो ही ये सारी चीज़ें होंगी, नहीं तो नहीं। But in it the novel the allegiance to time is imperative. लेकिन अगर हम नॉवल के अंदर बात करें और जो एलिजेंस टू टाइम है, यानी जो टाइम वाला फैक्टर है वो इम्परेटिव है, यानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। No novel could be written without it. और अगर कोई भी नॉवल लिखने की सोच रहा है कि मैं टाइम एस्पेक्ट के बिना कुछ भी, कहीं से शुरुआत हो रही है, कुछ भी एंडिंग हो रही है, चलती जा रही है नॉवल, तो वो नॉवल फ्लॉप है, यानी वो फिर नॉवल ही नहीं है। तो कोई भी नॉवल इस दुनिया में बिना टाइम एस्पेक्ट के लिखी नहीं जा सकती। Whereas in daily life, अगर हम अपनी खुद की रोज़मर्रा की लाइफ की बात करें, the allegiance may not be necessary. ये जो टाइम एलिजेंस है हमारी डेली लाइफ में तो ज़रूरी नहीं है। कभी-कभी तो मुझे ख्याल ही नहीं रहता कि आज मंडे था कि आज क्या है, कौन सी डेट है, आज मंडे की ट्यूसडे, आज संडे है क्या। हमें कभी-कभी टाइम की खबर नहीं रहती, लेकिन नॉवेल में ऐसा नहीं होता। नॉवेल में जो टाइम एस्पेक्ट, जो सीक्वेंस डिसाइड करके लिखा गया, बताया गया है, वो कभी नहीं बदलता, वो आपको याद रहेगा। We do not know and the experience of certain mystic suggestions. Mystic यानी कि मिस्ट्रीज, रहस्यवादी, बहुत सारी चीज़ें रहस्यमयी होती है जो कभी-कभी आपको नहीं पता चलती, टाइम एस्पेक्ट आपको नहीं समझ में आता। इंडीड यानी ट्रूली, ये बात सच है। दैट इज नॉट नेसेसरी, और ये ज़रूरी भी नहीं आपके लाइफ में। And that we are quite mistaken in supposing that Monday is followed by Tuesday और डेथ बाय टीके।
तो वो कह रहे हैं कि इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ें रहस्यवादी हैं, मिस्ट्रीज हैं, जो कभी हमें पता चलती भी हैं, कभी हमें नहीं भी पता चलती है। हमें लगता है मंडे के बाद ट्यूसडे आता है और डेथ के बाद, किसी इंसान की डेथ के बाद उसकी बॉडी डीके हो जाती है, सड़ जाती है, हमको जलाना पड़ती है। ये सारी चीज़ें हम मिस्टेक है हमारी जो हम सपोज करते हैं कि हमको खबर पड़ती है, कभी कभी हम भूल जाते हैं, अरे मैंने दिन को खाना खाया था क्या यार, मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया आज, वाह यार मैंने सुबह से नहीं खाया आज, यार मुझे पता ही नहीं पड़ा। कभी कहाँ भी हम अपनी डेली लाइफ में ऐसे टाइम एस्पेक्ट भूल जाते हैं। It is always possible for you और me in daily life to deny the time exist and act accordingly. तो अब ऑथर कहते हैं कि ये आपके लिए और मेरे लिए इस बात को डिनाई करना यानी ना मानना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा कि भाई टाइम एग्जिस्ट नहीं करता और उसी के अकॉर्डिंग काम नहीं करता। Even if we become unintelligible, अगर हम सब अनइंटेलिजिबल हो जाएं यानी इम्पॉसिबल टू, टू बी अंडरस्टूड, यानी ऐसे इंसान बन जाएं जो पागल हो जाएं, ल्यूनेटिक हो जाएं, यानी अगर हम लोग मैड हो जाएं, पागल हो जाएं और हमारी बात किसी को समझ ना आए, तब भी इस बात को हम नहीं डिनाई कर पाएंगे कि भाई टाइम एग्जिस्ट नहीं करता या हम सब टाइम के अकॉर्डिंग काम नहीं करते। And are sent by our fellow citizens to what they choose to call a lunatic asylum. तो ऑथर यहाँ कह रहे हैं कि अगर हमारे फेलो सिटीजन्स, हमारे आसपास रहने वाले लोग हमें पागल करार कर दे और हमें ल्यूनेटिक असाइलम यानी पागल खाने भेज दें अगर हमें कि भाई ये तो पागल जैसी बातें करे, तो भी हम इस बात को डिनाई नहीं कर पाएंगे कि भाई टाइम एग्जिस्ट नहीं करता या हम सब टाइम के अकॉर्डिंग नहीं चलते। But it is never possible for a novelist to deny time inside the fabric of his novel. तो एक बार हम भले इस चीज़ को डिनाई कर दें, पागल जैसी हरकतें करें, लेकिन अगर नॉवेलिस्ट, जो, जो इंसान नॉवेल्स लिखता है, उसके लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो इस बात को डिनाई करे और मना करे कि भाई टाइम नहीं होता उसके फैब्रिक ऑफ नॉवेल में, यानी कि नॉवेल का जो उसका पूरा जो उसने र-, रची है, उसने अपनी नॉवेल लिखी है, उसमें टाइम एस्पेक्ट नहीं है। ये चीज़ एक नॉवेलिस्ट डिनाई नहीं कर सकता, क्योंकि हर नॉवेल जो उस दुनिया में लिखी गई है उसमें एक टाइम एस्पेक्ट है, यानी स्टार्टिंग और एंडिंग है और बीच के इवेंट्स है जो उससे रिलेटेड होते हैं। He must cling however lightly. Cling यानी होल्ड ऑन, पकड़ के रखना। तो ऑथर कहते हैं कि जो ही यानी जो नॉवेलिस्ट है वो अपना टाइम एस्पेक्ट को क्लिंज करके भले लाइटली होल्ड करके रखेगा, पर होल्ड जरूर करके रखेगा अपनी नॉवल में to the thread of his story, ताकि जो उसकी स्टोरी की जो पूरा धागा है जो एक दूसरे से जुड़ा हुआ है वो पूरा कनेक्टेड रहे, नहीं तो रीडर्स को समझ ही नहीं आएगा। He must touch the Tapeworm, otherwise he becomes unintelligible, which in his case is a blunder. तो ऑथर कहते हैं अनइंटरमिनेबल का मतलब क्या होता है? नेवर एंडिंग, जो चीज़ कभी ख़त्म नहीं होगी। तो ऑथर कहते हैं कि ये जो टेप वर्म होता है, जो कीड़ा, जिसके स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट होता है, जो दोनों तरफ से बढ़ता चला जाता है। तो ऑथर कहते हैं कि ऑथर को, अ, कि नॉवेलिस्ट को उसको उस टेप वर्म रूपी टाइम को पकड़ना पड़ेगा जो नेवर एंडिंग होता है, नहीं तो क्या होगा, कुछ समझ ही नहीं आएगा हमारे रीडर्स को। और ही यानी जो नॉवेलिस्ट है वो खुद और उसकी लिखी गई स्टोरी अनइंटेलिजिबल हो जाएगी, यानी इम्पॉसिबल टू बी अंडरस्टूड, हमें समझ नहीं आएगा कि वो क्या बोलना चाह रहा है। विच इन हिज केस, और इस केस में क्योंकि वो एक नॉवेलिस्ट है, एक बड़ा नॉवेल लिखी उसने, अगर उस इस अगर ऐसा हुआ कि रीडर्स को उसकी स्टोरी समझ ही नहीं आई तो उसके केस में ये चीज़ बहुत ब्लंडर हो जाएगी, एक बहुत बड़ी मिस्टेक, गलती हो जाएगी उसकी तरफ से नॉवेल लिखने में। ठीक है। I am trying not to be philosophic about time, for it is experts assure us. तो अब ऑथर यहाँ कह रहे हैं अरे भाई मैं कोई टाइम के बारे में इतनी बड़ी बड़ी आपसे बोल बातें बता के कोई फिलोसॉफ फिलोसॉफिक बातें नहीं कर रहा हूँ, यानी कि इतनी ज़्यादा फिलोसॉफी डीप थिंकिंग की बातें नहीं कर रहा हूँ, मैं फिलोसॉफी नहीं कर रहा हूँ आपके सामने, ये तो एक्सपर्ट्स की बात है फिलोसॉफी करना, मेरे को टाइम के बारे में थोड़ा बहुत ही पता है। A most dangerous hobby for an outsider, तो ऑथर अपने लिए कह रहे हैं कि मैं एक आउटसाइडर हूँ, यानी मैं कोई फिलोसोफर नहीं हूँ जो मैं टाइम के ऊपर इतनी ज़्यादा आपसे डीप चर्चाएं कर रहा हूँ, ये एक्सपर्ट्स की बात है। मेरे लिए तो बहुत डेंजरस हॉबी हो जाएगी अगर मैं फिलोसफी करूँगा, मैं आउटसाइडर हूँ, मैं तो फिलोसफी की फील्ड से भी बिलोंग नहीं करता, और मैं टाइम के बारे में आपको इतनी डीप चीज़ें बताऊंगा तो मेरे लिए डेंजरस यानी हो सकता है कि मैं आपसे कुछ गलत चीज़ें भी बोल दूँ। Far more fatal than place, fatal का मतलब क्या होता है? डेंजरस या डीके, डेडली, किसी डेडली प्लेस से भी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा अगर मैं टाइम पे फिलोसफी कर दूं, जबकि मुझे टाइम के बारे में कुछ नॉलेज नहीं है। And quite eminent metaphysicians have been dethroned through referring to it improperly. Eminent यानी बहुत फेमस एंड रिस्पेक्टेड लोग। मेटाफिजिशियंस कौन होते हैं? मेटाफिजिशियंस कुछ साइंटिस्ट होते हैं जो फिलोसफी करते हैं, यानी डीप थिंकिंग करते हैं, आइडियोलॉजीज बनाते हैं। किसके ऊपर? नेचर ऑफ रियलिटी के ऊपर, कि जो नेचर है ये रियल है, ये कुदरती रियलिटी, इन सब चीज़ों के ऊपर। तो ऑथर कहते हैं कि बड़े बड़े फेमस मेटाफिजिशियंस जो फिलोसोफर्स हैं उनको भी डी थ्रोन कर दिया गया है, यानी उनकी जॉब से उनको निकाल दिया गया है, उनकी गद्दी से उनको उठा के फेंक दिया गया है, क्योंकि उन्होंने रेफर किया है इट यानी टाइम को इम्प्रॉपरली, यानी टाइम के बारे में गलत थ्योरीज दी है, तो उनको भी आउट कर दिया गया है उनकी जॉब से। तो कह रहा है मैं तो आउटसाइडर हूँ, इन लोगों की फील्ड से भी बिलोंग नहीं करता हूँ, तो मैं आपके सामने यहाँ पे बैठ के कोई टाइम की फिलोसफी नहीं कर रहा हूँ।
I am only trying to explain that as a as I lecture now I hear the clock ticking. तो ऑथर बोल रहे हैं कि मैं सिर्फ आपको इतना समझाना चाहता हूँ कि ये जो मैं अभी आपको लेक्चर दे रहा हूँ, ये जो मैं पूरा ऐसे लिख रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, मैं सिर्फ क्लॉक के टिक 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 होने की इस वक्त आवाज़ सुन रहा हूँ। I retain or lose the time. Retain का मतलब कीप, किसी चीज़ को अपने पास रिटेन करना यानी संभाल के रखना। तो कह रहा है या तो मैं टाइम को अपने पास संभाल के रख सकता हूँ, यानी उस टाइम का यूज़ कर सकता हूँ, सदुपयोग कर सकता हूँ, या तो मैं टाइम को लूज कर सकता हूँ, यानी टाइम वेस्ट करके टाइम खो सकता हूँ। Whereas in a novel there is always a clock. लेकिन अगर आप नॉवल की बात करेंगे तो वहाँ पे हमेशा एक क्लॉक रहेगी, यानी घड़ी की टिक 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 हमेशा रहेगी। आप उसको रिटेन या लूज नहीं कर सकते, आपको सिर्फ रिटेन ही करना है। आपको टाइम का एस्पेक्ट पकड़ के रखना है पूरी नॉवल शुरू से लेके एंड तक लिखने वक्त, तभी रीडर्स को समझ आएगी, नहीं तो आपकी नॉवल वेस्ट है, फ्लॉप है। The author may dislike the clock. अब जो ऑथर जो नॉवल लिखता है उसको शायद ये क्लॉक अच्छी नहीं लगे, वो उसको डिसलाइक करे यानी नापसंद करे, क्योंकि कभी-कभी उसकी कहानी में उसको टाइम एस्पेक्ट छोड़ना भी पड़ता है, लेकिन वो छोड़ नहीं पाएगा, छोड़ेगा तो कंफ्यूज हो जाएंगे रीडर्स उस पोर्शन में, उस पार्ट में। एमिली ब्रॉन्टे, ये रही एमिली ब्रॉन्टे, ये है एमिली ब्रॉन्टे, ये एक बहुत बड़ी नॉवेलिस्ट है, इंग्लिश नॉवेलिस्ट है। इन वूथरिंग हाइट्स, उसने एक नॉवेल लिखी थी जिसका नाम था Wuthering Heights. Tried to hide hers, उसने अपनी इस नॉवेल में छुपाने की कोशिश करी थी अपना हाइड हर्स यानी अपना टाइम, हाइड हर्स मतलब hide her aspect of time, जो टाइम एस्पेक्ट उसने यूज किया है उसने बहुत इसमें छुपाने की कोशिश की बट नहीं छुपा। स्टर्न, स्टर्न पूरा नाम लॉरेंस स्टर्न, ये रहा लॉरेंस स्टर्न, ये एक आयरिश नॉवेलिस्ट हैं और इन्होंने अपनी ट्रिस्ट्रैम शैंडी नाम की नॉवल में टर्न्ड it upside down यानी पूरे टाइम एस्पेक्ट को ऊपर नीचे कर दिया था इन्होंने। मार्सेल प्राउस्ट, ये एक फ्रेंच नॉवेलिस्ट हैं, ये रहे, फ्रेंच में नॉवेल्स लिखते हैं। स्टिल मोर इंजीनियस, ये तो भाई बहुत ही इंजीनियस निकला इन दोनों से, यानी बहुत ही क्लेवर निकला, होशियार। Kept altering the hand so that his hero was at the same time entertaining a mistress to supper and playing ball with his nurse in the park. इन्होंने जब ये नॉवेल लिखी थी, बहुत क्लेवर नॉवेल लिखी थी, इसमें इन्होंने ऐसा शो किया था कि जो इनका हीरो है यानी जो मेन कैरेक्टर था इनकी नॉवेल का, एक साथ दो टाइम रेफरेंस दिखाया गया, यानी एक वक्त पर इस, इस हीरो का चाइल्डहुड यानी बचपना दिखाया गया, जब वो अपनी नर्स के साथ, यानी जो भी उसकी केयर टेक करती थी नर्स, उसके साथ बॉल से खेल रहा है पार्क में, और उसी वक्त दिखाया गया कि वो अपनी मिस्ट्रेस यानी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बैठकर सपर खा रहा है, यानी अपनी मील खा रहा है, खाना खा रहा है। तो एक ही टाइम पे हीरो का चाइल्डहुड यानी बचपना और अडल्टहुड यानी कि जवानी, दोनों ही समय एक वक्त पर ही दर्शाए गए। तो ये टाइम एस्पेक्ट यूज हुआ है। All these devices are legitimate, ये जितने भी डिवाइसेस यूज करते हैं बड़े-बड़े नॉवेलिस्ट वो लेजिटिमेट है, वैलिड है, यानी कि सही है। But none of them contravene our thesis. हमारी जो थीसिस है, हमारी जो थ्योरी चल रही है, उससे ये सारे डिवाइसेस कॉन्ट्रावीन नहीं हो रहे, यानी कन्फ्लिक्ट में नहीं आ रहे, यानी ऑपोजिट बात नहीं कर रहे। The basis of a novel is a story. Her novel, her novel जो ये किताब है उसकी बेसिस क्या है? स्टोरी, कहानी होना इंपॉर्टेंट है। And a story is a narrative of events in a time sequence. और स्टोरी क्या होती है? बहुत सारे छोटे-छोटे इवेंट्स को जब आप टाइम सीक्वेंस में यानी सीरियल ऑर्डर में अरेंज करके कहानी रूप में उसको बताते हो, यही स्टोरी है बस, दैट्स इट, इसके अलावा कुछ नहीं। और ये स्टोरी पूरी मिलके बनती है एक बड़ी नॉवल। ओके, अब इन्होंने from aspects of the novel a note. अब ये जो आज हमने ऐसे पढ़ा है, ऐसे जो हमने पढ़ा है, ये एक बड़ी सी नॉवल का सेकंड चैप्टर है। और वो बड़ी सी नॉवल कौन सी है? एस्पेक्ट्स ऑफ द नॉवल नाम की एक नॉवल। तो उस बुक में से एक नोट निकाल के हमको यहाँ दिया गया है जो आज हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं। These are some lectures, the Clarke lectures, which were delivered under the auspices of Trinity College, Cambridge. तो आज ये जो सारे लेक्चर्स हैं, ये जो एसेज हम ये पढ़ रहे हैं, ये कहाँ डिलीवर करे गए थे, कहाँ, अ, बताए गए थे लेक्चर्स? ऑस्पाइसेस यानी डिवाइन, बहुत ही सुकून भरे, गॉडली जिसको हम बोलते हैं, ट्रिनिटी कॉलेज ऑफ कैम्ब्रिज में ये सारे लेक्चर्स या एसेज बताए गए हैं। इन स्प्रिंग ऑफ 1927 यानी स्प्रिंग सीजन के ईयर 1927 में। दे वर इनफॉर्मल, और ये सारे लेक्चर्स बहुत इनफॉर्मल लेक्चर्स थे, बहुत कोई फॉर्मल लैंग्वेज इसमें यूज नहीं हुई थी। इंडीड यानी ट्रूली टॉकेटिव, इनफैक्ट ये सारे जो लेक्चर्स थे टॉकेटिव थे, इंटरैक्टिव था, पब्लिक भी ऑडियंस भी उठ के क्वेश्चंस पूछ रही थी हमसे। इन देयर टोन, पूरी टोन जो थी वो बहुत टॉकेटिव टोन थी। And it seemed safer when presenting them in book form. और बाद में जब हमने सोचा कि इन सारे लेक्चर्स को बुक फॉर्म में यानी इन ऐसे फॉर्म में हमको दिया जाए, हमारे सिलेबस में दिया जाए, तो हमको बहुत सेफ लगा कि हाँ भाई इन सारे लेक्चर्स को बुक में कन्वर्ट कर सकते हैं। Not to mitigate the talk, mitigate का मतलब क्या है? Reduce the seriousness of something.
ऐसा नहीं कि हम इन लेक्चर्स की जो सीरियसनेस है उनको कम कर रहे हैं और बुक में कन्वर्ट करके बुक को बढ़ोतरी दे रहे हैं, नहीं, इन लेक्चर्स की सीरियसनेस उतनी ही रहेगी जितनी है, बस ये लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट लगे तो इनको बुक में भी कन्वर्ट किया हमने। In case nothing should be left at all. Basically इस पूरे लेक्चर में से कुछ नहीं छूटना चाहिए जब बुक में कन्वर्ट करें, एक शब्द भी नहीं। वर्ड्स सच एज, कुछ ऐसे शब्द जैसे I, you, one, we, curiously enough, so to speak, only imagine and of course will consequently occur on every page and will rightly distress the sensitive reader. तो ऑथर बोल रहे हैं कि ये जो सारे शब्द हैं, जब लेक्चर डिलीवर हुआ तब भी ये सारे शब्द यूज हुए थे। हमने सोचा जब बुक में कन्वर्ट कर रहे हैं तो इन शब्दों को हटा दें, लेकिन फिर हमने नहीं हटाया। क्यों नहीं हटाया वो मैं भी आगे आपको बताऊंगी। तो बोल रहे हैं कि ये जो, ये जो सारे शब्द हैं हमारे लेक्चर के ऑलमोस्ट हर पेज पे आप ये सारे शब्द पढ़ोगे, और जो सेंसिटिव रीडर होगा, यानी वो रीडर जो एक्चुअली मन से पढ़ने बैठा है उस नॉवल को, वो डिस्ट्रेस हो जाएगा, यानी इरिटेट हो जाएगा बार बार इन शब्दों को पढ़ के। लेकिन फिर भी हमने नहीं हटाए हमारी बुक में से ये सारे वर्ड्स। क्यों नहीं हटाए देखते हैं। But he is asked to remember that if these words were removed, others, perhaps more distinguished, might escape through the orifices they left. Orifices का मतलब क्या होता है? होल्स, छेद। बेसिकली इंसान की बॉडी में जितने भी होल्स, ओपनिंग्स होती हैं उसे ओरिफाइसेस कहते हैं। तो वो कह रहे हैं ऑथर कि अगर हम इन सारे शब्दों को हटा देते तो वो इस नॉवेल के अंदर जितने भी छेद हैं उनमें से ये बाहर निकल जाते हैं शब्द, तो ये नॉवेल का कोई मीनिंग, कोई मतलब, कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाती, क्योंकि ये वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं। They left and since the novel is itself often colloquial. Colloquial का मतलब क्या होता है? इनफॉर्मल। कह रहे हैं कि जो पूरी नॉवेल है, ये जो हम छोटे-छोटे आपको एसेज दे रहे हैं, ये अपने आप में बहुत इनफॉर्मल है, इसमें कोई फॉर्मल लैंग्वेज यूज नहीं हुई है। और अगर ये शब्द भी हम हटा देंगे, यानी वो नॉवेल के छेद में से तो बाहर निकल जाएंगे, हमने निकाल दिए बाहर, रिमूव कर दिए, तो कोई मतलब नहीं रह जाएगा, क्योंकि ऐसे अपने आप में ही बहुत इनफॉर्मल है। It may possibly withhold some of its secrets from the graver and grinder. Graver का मतलब क्या होता है? A tool use for engraving in metal और वुड। इस तरीके का एक टूल जो काफ़ी शार्प होता है, जो मेटल्स में कुछ इनग्रेव यानी गाड़ सकता है या लकड़ी पे कुछ लिख सकता है ऐसे गाड़ गाड़ के। तो और ग्रैंडर मतलब क्या होता है? Something which is very grand, बहुत बड़ी चीज़, राइट।
तो वो कह रहे हैं कि हो सकता है कि ये वो शब्द हुए हैं जो हमने भी शब्द पढ़े, ये वो शब्द है जो कुछ ग्रैंड मीनिंग निकाल दे हमारी लिखी हुई चीज़ में से। कोई ऐसा रीडर इसको पढ़ ले, कोई बड़ा साइंटिस्ट इसको पढ़ ले जिसमें से कोई ग्रैंड मीनिंग निकाल ले, या समझो कोई ऐसा रीडर है जिसको बहुत डीपली पढ़ना अच्छा लगता है, तो जैसे एक ये ग्रैंडर चीज़ें गाड़ के निकालता है, वैसे ही कोई रीडर गाड़ के कोई डिफरेंट मीनिंग निकाल दे इन शब्दों की मदद से। तो इन शब्दों का रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Streams of criticism and many reveal them to backwaters and shallow. Backwaters क्या होता है? A part of river where the water is stagnant. नदी का वो हिस्सा जहाँ पानी एक ही जगह इकट्ठा रहता है, उस पर बहाव नहीं होता। और शैलोज क्या होता है? An area in the sea where water is not too deep. समुद्र का वो एरिया जहाँ पे पानी ज़्यादा गहरा नहीं है, डीप नहीं है। तो वो कह रहे हैं कि अगर जहाँ पे कोई मीनिंग अटका हुआ है वहाँ से अगर हम इन शब्दों को निकाल दें तो वो और ही खराब हो जाएगा, वो और क्रिटिसिज्म हो जाएगा। तो वो रीडर्स जो डीप रीडर्स हैं वो उनका मीनिंग और ही नहीं निकाल पाएंगे। या शैलो यानी जहाँ कहीं बहुत डीप मीनिंग नहीं है, ऊपर ही ऊपर मीनिंग छुपा है किसी सेंटेंस का, अगर हमने सारे इंपॉर्टेंट शब्द निकाल दिए तो वो इजी निकलने वाला मीनिंग भी लोगों से मिस हो जाएगा। तो बेसिकली ये सारे शब्द जो यहाँ पे यूज हुए हैं वो हम नहीं हटाएंगे, हमने उसको बुक में रखा क्योंकि वो इम्पोर्टेंट हैं। उसके बाद ये पूरा आता है बॉक्स जिसको हमने स्टार्टिंग में ही कवर अप कर लिया था, शेरजाद वाली story. The story is an essay written by E M Forster. ये जो स्टोरी है ये एक एसे है, एक निबंध है जिसको किसने लिखा है? E M Forster. E M का फुल फॉर्म है Edward Morgan. Forster was a prominent English writer of twentieth century. जो फॉस्टर हैं ऑथर, ये प्रोमिनेंट यानी बहुत फेमस राइटर हैं, नॉवेल्स किताबें लिखते हैं, कहानियाँ लिखते हैं बीसवीं सदी के यानी ट्वेंटियथ सेंचुरी के, अभी ट्वेंटी फर्स्ट चल रही है। The writer explores the three tones of the readers who approaches who approach a novel. तो जो राइटर हैं वो क्या बताते हैं इस बेसिकली इस चैप्टर में कि जो लोग अलग-अलग नॉवेल्स यानी अलग-अलग उपन्यास पढ़ते हैं वो किस तरीके से उस नॉवल को पढ़ के समझते हैं। तो उन्होंने तीन टोन्स यानी तीन डिफरेंट लोगों से एक सवाल पूछा है कि what does a novel do, novel क्या करती है। तो इस एक कॉमन सवाल का तीन अलग-अलग लोगों ने कैसे और क्या जवाब दिया है ये अब हम यहाँ पढ़ेंगे। द फर्स्ट वॉइस यानी पहले आदमी ने सवाल का क्या जवाब दिया, in the essay seems like a good tempered. तो उस, उसको पहले आदमी का जवाब सुन के ऑथर को लगा कि वो एक गुड टेम्पर्ड पर्सन है, यानी इसको इतनी इजीली गुस्सा नहीं आता, बहुत काम, बहुत शांत रहने वाला आदमी है। Who knows what a novel is, और उसको पता भी है कि नॉवेल आखिर होती क्या है, क्योंकि वो बोलता है कि novel tells a story, novel कहानी बताता है।
He seems to be occupied in some tasks but is polite enough. उसके जवाब से ऐसा लगता है कि वो कोई टास्क में, कोई काम करने में बिजी है, बट फिर भी वो काफ़ी पोलाइट है क्योंकि उसने हमारा, हमारे जवाब का उसने सवाल बहुत पोलाइटली और बहुत शांत से स्वभाव से दिया। And he may not have the time for reading a novel. अब ये आदमी ऐसा है कि इसके पास नॉवल पढ़ने का टाइम नहीं रहता, बट इसको पता है कि हाँ नॉवल क्या होती है, स्टोरी क्या होती है, इसको मालूम है। But he knows enough that the novel conveys a story. पर इसको क्लियरली पता है कि जो नॉवेल होती है वो स्टोरी कन्वे करती है, यानी कि हमें कहानियाँ बताती है। तो पहले आदमी का ये रिएक्शन था। दूसरे आदमी से जब सवाल पूछा गया, the second tone is a visualization of golfer. तो जो सेकंड आदमी था वो कौन था? एक गोल्फर, यानी गोल्फ खेलने वाला एक player, who represents an attitude and these are another type of readers. अब वो गोल्फ खेलने वाला इंसान है, स्पोर्ट्स पर्सन है, उसमें अग्रेशन, गुस्सा भरा रहता है, टाइम ना वेस्ट करूँ, जल्दी अपना गोल करूँ, तो इस तरीके का वो एक एटीट्यूड कैरी करता है। और ये भी एक अनदर टाइप का रीडर ही है अगर ये नॉवल रीड करता है तो। दीज रीडर्स आर ब्रिस्क. इस तरीके के जो रीडर होते हैं, जो स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व रहते हैं, वो थोड़े ब्रिस्क रहते हैं, यानी they want to get things done quickly. जो भी काम है जल्दी करो, यानी कि मुझे मेरे काम में डिस्टर्ब मत करो, जल्दी पूछो क्या सवाल है, ऐसा। अग्रेसिव, थोड़े गुस्सैल भी होते हैं, अरे हार गए, गोल छूट गया। तो ये जो रीडर्स होते हैं इनका बेसिक नेचर थोड़ा अग्रेशन वाला होता है। They do not dig into the matter of the novel. Novel का जो पूरा मैटर है, जो उसमें स्टोरी है, वो उसमें इतना डिग नहीं करेंगे, यानी इतना खोद के इतना डीपली नहीं पढ़ेंगे। हाँ पढ़ ली, थोड़ी देर फ्री बैठे हैं, मज़े के लिए, लेजर के लिए पढ़ ली, बस इतना ही। They treat novels as casual pieces of written text. ये नॉवेल्स को बहुत कैजुअल ही ट्रीट करते कि हाँ लिखा हुआ कोई चीज़ है, पढ़ लिया थोड़ी देर के एंटरटेनमेंट के लिए, that's it. They just want a story and pass their time. जब भी ये स्पोर्ट्स पर्सन थोड़े बिजी, थोड़े इनका फ्री टाइम रहता है तो अपने टाइम पास के उससे बस ये स्टोरीज पढ़ते हैं। They do not indulge in the novel content. Novel के अंदर जो पूरा कंटेंट लिखा हुआ है, जो पूरी बात लिखी हुई है, उसमें इतना ज़्यादा इंडल्ज, इतना ज़्यादा डीपली नहीं घुसते हैं ये लोग। He does know that a novel conveys a story. इसको भी पता है, इतना नॉलेज है कि नॉवेल स्टोरी कन्वे करता है, यानी एक नॉवेल तभी नॉवेल है जब वो हमको कोई स्टोरी सुनाए। But he is not very excited about going through the story. But इसमें एज सच कोई एक्साइटमेंट नहीं दिख रहा है इसका जवाब सुन के कि ये पूरी स्टोरी रीड करेगा, डीपली समझेगा, एनालाइज करेगा स्टोरी को, नहीं। फ्री बैठा है, बोर है, बोर हो रहा है, थोड़ी देर पढ़ लेगा एंटरटेनमेंट के लिए, that's it.
तो ये सेकेंड टाइप ऑफ पर्सन के बारे में बताया गया है हमको इस ऐसे में। The third and final tone, third and final tone यानी बिल्कुल जो तीसरे बंदे का जवाब था वो देखते हैं। जब इससे पूछा गया कि what does a novel do, तो ये क्या रिप्लाई देगा। The third and final tone is that of an author, यानी जो तीसरा बंदा है वो खुद हिमसेल्फ ऑथर ही है, और इनका क्या रिस्पॉन्स होगा वो देखते हैं। Who just loves a novels concept, इनको नॉवेल का कॉन्सेप्ट बहुत पसंद है क्योंकि ऑथर है, नॉवेल लिखते हैं तो इनको पसंद ही है नॉवेल का concept. These kinds of people are deep readers, ये लोग बहुत डीप रीडर्स होते हैं, बिल्कुल एक एक वर्ड का मीनिंग समझते हैं। एंड थिंकर्स, और ऐसा क्यों हुआ स्टोरी में, इस पे बहुत सोच विचार भी करेंगे, थिंक भी करेंगे। They indulge in the story, इस तरीके के जो व्यक्ति होते हैं वो स्टोरी में बिल्कुल इंडल्ज हो जाएंगे, घुस जाएंगे, इनफैक्ट खुद को पार्ट समझने लगेंगे उस स्टोरी का। And go deep with the thought of the writer, और राइटर ने जो स्टोरी लिखी है, जो थॉट्स राइटर के दिमाग में होंगे ये स्टोरी लिखते वक्त, एग्जैक्टली वैसा सोचने की कोशिश करते हैं इस तरीके के readers. Okay, Forster also deals with the concept of finer growths. तो इन तीन तरीके के लोगों के रिस्पॉन्स बताने के बाद फॉस्टर जो हमारे ऑथर हैं फिर एक दूसरी चीज़ बताते हैं हमारी इस निबंध में, इस ऐसे में, कि एक कॉन्सेप्ट बताते हैं जो है फाइनर ग्रोथ्स के बारे में, यानी छोटी छोटी ग्रोथ, यानी छोटी छोटी ग्रोथ इन अ स्टोरी। जब आप स्टोरी स्टार्टिंग से रीड करना स्टार्ट करते हो तो एकदम ही क्लाइमैक्स नहीं आ जाता, धीरे धीरे स्टोरी चलती है, एक टाइम रेफरेंस लेते हुए बीच में कुछ इंसिडेंट होता है और धीरे धीरे स्टोरी में एक कुछ बड़ी सी चीज़ होती है और धीरे धीरे सब शांत होता है, फिर हैप्पी एंडिंग करके एक नॉर्मल एंडिंग हो जाती है। तो फाइनल ग्रोथ यानी धीरे धीरे ग्रोथ लेती है स्टोरी, एक ही बार में एक पेस पे नहीं चलती। The development of a plot, यानी ये पूरा प्लॉट, पूरा सीन जो है स्टोरी के अंदर वो क्रिएट करता है राइटर। और अ कैरेक्टर, और स्टोरी के अंदर कौन से कैरेक्टर, कौन सा हीरो हीरोइन रहेंगे, सब वो सब मेन कैरेक्टर और ये सब रहता है। एंड टेक्निकलिटीज़, और छोटी छोटी टेक्निकलिटीज़ भी होती है कि चलो यहाँ पे मैं इस तरीके का एग्जाम्पल डाल देता हूँ ताकि पब्लिक जो रीडर्स हैं वो बोर ना हो। चलो यहाँ पे कुछ सस्पेंस डाल देता हूँ, सस्पेंस होगा तो लोग क्या होंगे, क्यूरियस होंगे जानने के लिए कि आगे आगे, आगे स्टोरी क्या होगी, नहीं तो बोर हो जाएंगे तो नॉवेल ऐसे आधे में ही छोड़ देंगे। And the story is basic structure movement towards an end can be characterized as finger growth, finer growth. तो धीरे धीरे जो स्टोरी का बेसिक स्ट्रक्चर है, जो स्टोरी पूरी बनाई गई है, वो किसकी तरफ मूव करती है, फाइनर ग्रोथ की तरफ, यानी धीरे धीरे स्टोरी ग्रोथ लेते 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 फाइनली एक एंड की तरफ आती है। तो जो रीडर होता है उसको समझ आता है कि शुरू कैसे हुआ, बीच से बिल्कुल हम एंड तक कहाँ पहुंचे, नहीं तो रीडर्स कंफ्यूज हो जाएंगे और बीच में ही छोड़ देंगे।
फिर क्या बताते हैं हमारे ऑथर फॉस्टर जो हैं, also connects the human interest towards story and storytelling if there is a suspense created. तो वो बोल रहे हैं कि जो ह्यूमन्स हैं, हम जो इंसान हैं, हम स्टोरी टेलिंग यानी अगर किसी को स्टोरी बता रहे हैं तो इस तरीके से बताएं कि कोई सस्पेंस क्रिएट करते हुए, तो सामने वाला क्यूरियस होगा, जानने की इच्छुक हो गया, जिज्ञासु होगा कि अरे क्या होगा, तभी आपकी नॉवेल एक सक्सेसफुल है, नहीं तो फ्लॉप। तो ये जो सस्पेंस एस्पेक्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी स्टोरी में। तो यहाँ पे हमारी समरी होती है। Now let's discuss few question and answers. Question number 1, what would you say are the finer growths that are story supports in a novel? तो आप क्या बोलेंगे फाइनर ग्रोथ्स क्या होती हैं जो स्टोरी सपोर्ट करती है एक नॉवल में? यानी नॉवल क्या होती है, किताब होती है जिसमें कहानी लिखी गई होती है। तो स्टोरी में अंदर कहानी में फाइनर ग्रोथ्स क्या होते हैं जो धीरे धीरे चल के एंड तक पहुंचते हैं। तो the finer growths of a novel are the small parts of the novel. Finer growth का मतलब ही होता है कि स्टोरी के छोटे छोटे पार्ट्स, छोटे छोटे पार्ट्स बन के पूरी स्टोरी बनती है। तो जो छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं that an author introduces like a character और सब प्लॉट और an idea which makes a novel different from the other. तो छोटे छोटे जो पार्ट्स होते हैं जो हमारा ऑथर हमको इंट्रोड्यूस कराता है अलग अलग सेक्शन में स्टोरी में कि देखो ये एक नया कैरेक्टर आया है। जैसे कोई सीरियल देखते हैं तो कभी एक नया नई बहू आ जाती है घर में, कभी नया चाचा, कभी मामा, कभी मरा हुआ व्यक्ति इंसान जिंदा हो जाता है, कभी कोई मरा हुआ व्यक्ति प्लास्टिक सर्जरी करा के आ जाता है। तो क्या होता है, हम क्यूरियस होते हैं, अरे ये क्या हो रहा है। वैसे ही नॉवल भी जब हम स्टोरी रीड करते हैं तो अलग अलग चीज़ें, अलग अलग कैरेक्टर इंट्रोड्यूस होते चले जाते हैं जो हमको ऑथर इंट्रोड्यूस कराता है। सब प्लॉट यानी कोई प्लानिंग दिखती है या कोई आइडिया दिखता है हमें कि कोई नई कॉन्सेप्ट दिखता है जो एक नॉवेल को दूसरी सारी नॉवेल से डिफरेंट बनाता है, तभी तो वो सक्सेसफुल होती है novel. Yes, without these there is nothing new in a novel to admire. और इन छोटे छोटे फाइनल ग्रोथ्स अगर ये नहीं होंगे नॉवेल में तो समझिए आप नॉवेल में कुछ नया नहीं है और कुछ ऐसी चीज़ नहीं है जिसको एडमायर करा जाए या इस नॉवेल को पसंद करा जाए। तो फाइनल ग्रोथ्स ही एक नॉवेल को डिफरेंट बनाते हैं दूसरी सारी नॉवेल से। ओके, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। Next question, how does Forster trace human interest in the story to primitive times? Primitive का मतलब क्या होता है? एंशियंट, पुराने जमाने का समय, जब अर्ली मैन रहते थे, अर्ली मैन पुराने जब दुनिया चालू हुई थी तब। तो जो हमारे ऑथर हैं फॉस्टर, वो कैसे बताते हैं कि एंशियंट टाइम्स में, पुराने ज़माने में जो ह्यूमंस थे उनका स्टोरी सुनने में इंटरेस्ट हुआ करता था। यानी कहानी सुनाने और सुनने की प्रथा कोई नई नहीं है, ये एंशियंट प्राचीन काल से चली आ रही है और तब भी लोग इंटरेस्टेड होते थे। तो हमें ये कैसे पता चलता है? तो आंसर देखते हैं। Forster Forster thought story telling went back to the Neolithic और maybe in the Palaeolithic age. तो फॉस्टर ये सोचते हैं कि जो स्टोरी टेलिंग यानी कहानी बताने का जो कॉन्सेप्ट है ये Neolithic and maybe Palaeolithic age यानी उस ज़माने से है। नियोलिथिक जब स्टोन एज यानी पत्थर को इंट्रोड्यूस करा गया था सबसे पहले और डेवलपमेंट स्टार्ट हो चुके थे पत्थर से रिलेटेड उस ज़माने से या उससे भी पहले यानी पैलियोलिथिक एज यानी जस्ट पत्थर को आइडेंटिफाई डिस्कवर किया गया था, तब से स्टोरी टेलिंग चल रही है ये concept. He says one can जज from the skull of a Neanderthal that he that it listened to stories. Neanderthal कौन होता है? निएंडरथल अर्ली मैन, जो अर्ली मैन के बारे में हमने पता है ये वो है। स्कल यानी पूरा दिमाग या पूरी शक्ल जो अजीबो गरीब दिखती थी उस टाइम। तो ऑथर बोलते हैं कि हमने फोटोज देखे ही हैं गूगल पे, इंटरनेट पे, कि अर्ली मैन की शक्ल देख के कोई ये जज कर सकता है कि ये भी उस ज़माने में कहानियाँ सुना करता था और उसको समझ भी आती थी। He believes that it was just an idle time for the early humans who were tired after hunting. तो जो early humans, early human beings होते थे वो हंटिंग करके यानी कि शिकार पे जाते थे अपना खाना ढूँढने के लिए, और जब पूरे दिन मेहनत मशक्क़त करके थक के आते थे तो ये एक आइडल टाइम, एक बिल्कुल सही वक्त था उनका स्टोरी सुनने का, कि जब थक के आए हैं, थोड़ा थके भी हैं लेकिन कुछ अपने लिए टाइम निकालने के लिए बोर हो रहे हैं तो क्या करें, कहानी सुनने का सबसे बेस्ट टाइम, तब ये लोग कहानी सुना करते थे। Only the suspense of a story held them. सोचिए पूरे दिन का कितना थके हुए रहते होंगे, वो तो एक सेकंड में सो जाएं, लेकिन जब जो भी उनको स्टोरी सुनाता था वहां पर उस वक्त वो सस्पेंस वाली स्टोरी सुनाता था, यानी कि सस्पेंस कि आगे अब क्या होगा, वही चीज़ उनको हेल्ड देम यानी होल्ड करके रखती थी और वो सोते नहीं थे कि हमें तो सुनना है। After which they were so disinterested that they may have even killed the man. और जैसे ही उनको सस्पेंस पता चल जाता था वो इतना डिसइंटरेस्टेड हो जाते थे, यानी इतना थक जाते थे और अब उनको नींद भी आ रही होती थी थकने के बाद कि वो उस आदमी को जो स्टोरी सुना रहा है उसको ही किल कर देने का सोचते थे कि इसको मारो और सो जाओ। बस उनके अंदर जो चीज़ उनको पकड़ के रखती थी वो क्या पकड़ती थी? सस्पेंस। तो suspense factor is important in your stories. Next, discuss the importance of time in the narration of a story. अब अगर कोई स्टोरी का नरेशन हो रहा है, यानी कोई स्टोरी हमको नरेट कर रहा है, सुना रहा है या हम उनकी स्टोरी पढ़ रहे हैं, तो उसमें टाइम फैक्टर की क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों टाइम फैक्टर इंपॉर्टेंट है, यानी एक प्रॉपर स्टार्टिंग और एंडिंग और बीच में एक प्रॉपर स्ट्रक्चर पूरी स्टोरी का क्यों इंपॉर्टेंट है। तो आंसर है time is central to the narration of every story. जब कोई स्टोरी का नरेशन करता है यानी कहानी सुनाता है तो टाइम इज सेंट्रल यानी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़रूरी है। A novelist can't write a story without it. जो नॉवेलिस्ट होता है यानी जो नॉवेल्स लिखता है वो टाइम एस्पेक्ट के बिना स्टोरी लिख ही नहीं सकता।
वरना कहाँ से कब स्टोरी शुरू हुई, कहाँ ख़त्म हुई, किसी रीडर को समझ नहीं आएगा। The story should follow a structured chronology without which the story can not make sense. तो जो आपकी स्टोरी है वो एक क्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजी मतलब एक प्रॉपर सीक्वेंस बनाए या सीरियल ऑर्डर बनाए कि कौन सा इवेंट पहले हुआ था, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ। प्रॉपर क्रोनोलॉजी यानी प्रॉपर सीक्वेंस होना ज़रूरी है। अगर ये क्रोनोलॉजी या सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स नहीं रहा तो स्टोरी कैन नॉट मेक सेंस, यानी रीडर्स को समझ ही नहीं आएगी। And the novel can not be understood, और जो नॉवल लिखी है इतनी मेहनत से वो अंडरस्टूड यानी समझ ही नहीं आएगी लोगों को। Novels always need a clock. Novels लिखते वक्त हमेशा नॉवेलिस्ट को एक क्लॉक की ज़रूरत रहती है कि मुझे इतने टाइम में नॉवेल लिख के ख़त्म करनी है और मैं जो लिख रहा हूँ वो टाइम रेफरेंस होना चाहिए, यानी ज़िंदगी भर नॉवेल नहीं चल सकती। रीडर एक टाइम पे पढ़ना शुरू करेगा और उसको ख़त्म करनी होगी, अगर चलती ही रहेगी तो बोर हो जाएगा, नॉवेल साइड रख देगा कि नहीं पढ़नी भाई, कितनी बड़ी नॉवेल है। तो novels always need a clock because it narrates events as it happened one after the other. क्योंकि नॉवेल यानी जो स्टोरी उसमें होती है उसमें जो इवेंट्स होते हैं, जो इंसिडेंट्स होते हैं, जो स्टोरी में अलग-अलग चीज़ें होती हैं जो वन आफ्टर दी अदर हुई हैं, यानी एक के बाद एक चीज़ें जो सीक्वेंस में हुई हैं, वो होना इंपॉर्टेंट होता है और वो नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर एक हस्बैंड वाइफ की कहानी चल रही कि हस्बैंड वाइफ था, पहले, पहले वो लोग कॉलेज में मिले, फिर हस्बैंड वाइफ बने, फिर शादी हुई, तो हमको समझ में आएगा। बोल दिया अरे बच्चे, बच्चे उनके बच्चों की कहानी बताना स्टार्ट कर दी, तो आप बोलोगे नहीं कहाँ से आए, माँ बाप कौन थे, कैसे मिले, कैसी शादी हुई, लव थी कि अरेंज थी, क्या थी। तो प्रॉपर एक सीक्वेंस होना इंपॉर्टेंट है, तभी रीडर्स को समझ आएगी। फर्स्ट क्वेश्चन, आपके सामने क्वेश्चन गिवन रहेगा और उसके फोर ऑप्शंस गिवन है और आपको जो लगता है जो करेक्ट ऑप्शन है उस पर आपको करना है एक tick mark. So let's begin with our question number 1. Who is the author of the essay the story? तो जो आपका एसे है जिसका नाम है the story, उसके ऑथर कौन है? तो ऑप्शंस देख लेते हैं। Option A Bertrand Russell, option B G N Devy, option C E M Forster या ऑप्शन डी जॉन रस्किन। तो हमने क्लियरली चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, स्टोरी, सब कुछ बहुत अच्छे से क्वेश्चन आंसर सब कवर कर लिया है और जिसने मेरे वीडियोस देखे होंगे वो ये इजीली एक मिनट के अंदर, मतलब विद इन फाइव सेकेंड्स आंसर कर देगा। So option number C E M Forster is the right option to this question. Next, in the story the 1001 Arabian Nights, what was Scheherazade's wish? अभी जो आपका, अ, ऐसे है the story, इसके अंदर एक छोटी सी और स्टोरी दी हुई है एक बॉक्स के अंदर और उस स्टोरी का नाम है द 1001 अरेबियन नाइट्स और उसमें एक कैरेक्टर है, उस कैरेक्टर का नाम है शेरजाद। ये एक यंग गर्ल है।
जिसके फादर एक किंग के अंडर, एक राजा के अंडर काम करते हैं और एक वजीर हैं, एक छोटे से मिनिस्टर हैं। तो उस स्टोरी में शेरजाद की विश यानी इच्छा क्या थी? तो ऑप्शंस देख लेते हैं। To marry a peculiar king, उसको उस पेक्यूलियर किंग, पेक्यूलियर यानी स्ट्रेंज, अजीब और गरीब किंग से शादी करनी थी, मैरी करनी थी, जिसके अंडर उसके फादर वजीर थे। To run away from the castle, एक कैसल इस महल में जहां वो रहती थी उसको वहां से भागना था। टू किल द किंग, उसकी इच्छा थी कि मैं किंग को किल कर दूं यानी मार डालूं। Option D none of the above, यानी ऊपर से कोई ऑप्शन नहीं। तो मैं आपको स्टोरी बता देती हूँ। स्टोरी ये थी कि शेरजाद एक यंग गर्ल थी जिसके फादर वजीर थे और एक पेक्यूलर, एक बहुत ही अजीबोगरीब अजीबोगरीब किंग के अंडर काम करते थे। जो किंग था वो बहुत अजीब था, आए दिन डेली बेसिस पे शादी करता था अलग अलग लड़कियों से, और उनकी फर्स्ट नाइट होने के बाद वो सुबह बीहेड कर देता था उस क्वीन को, यानी उसका सर धड़ से अलग करके उसको किल कर देता था। अब शेरजाद की इच्छा रखी उसने फादर से, विश रखी कि मुझे तो इस पेक्यूलर स्ट्रेंज किंग से ही शादी करनी है, लेकिन उसने शेरजाद को मारा नहीं, क्योंकि शेरजाद उसको हर रात एक स्टोरी सुनाना स्टार्ट कर देती थी और सुबह जैसे ही सनराइज होता था, जैसे ही सूरज की पहली किरण आती थी, शेरजाद उस बीच मोमेंट पे ही सो जाती थी। तो किंग क्या होता था, किंग बहुत ज़्यादा क्यूरियस, बहुत जानने के इच्छुक होता था कि अब अगली स्टोरी स्टोरी में आगे क्या होगा। इस वजह से वो शेरजाद को मारता ही नहीं था ताकि वो कंटिन्यूएशन में स्टोरी सुने अगले दिन। और ऐसे अलग अलग नई नई स्टोरी सुना के शेरजाद ने अपनी जान बचाई रखी और तब तक स्टोरी सुनाती रही जब तक किंग ने उसको ऑफिशियली अपनी क्वीन के तौर पे एक्सेप्ट नहीं कर लिया। और उसके बाद से उसने किसी और दूसरी लड़की से शादी भी नहीं करी और शेरजाद को किल भी नहीं किया। तो जो शेरजाद की इच्छा थी वो थी टू मैरी अ पेक्यूलर, एक अजीब और गरीब किंग से शादी करना था। तो option number A is the right option to this question. Next, what is the basic aspect of a novel? एक जो नॉवल होती है, एक जो उपन्यास होती है, जो नॉवल होती है, उसका बेसिक बेसिक एस्पेक्ट, जो फंडामेंटल एस्पेक्ट होता है वो क्या होता है? बेसिक चीज क्या होती है नॉवल में? ऑप्शंस हैं इट्स कैरेक्टर्स, जो अलग अलग कैरेक्टर्स, अलग अलग लोग जो रोल प्ले कर रहे हैं, क्या वो होते हैं बेसिक चीज एक नॉवल में? इट्स स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट, एक नॉवल का बेसिक एस्पेक्ट क्या होता है? उसकी स्टोरी। अगर एक नॉवल आप पढ़ रहे हो और आपको कोई स्टोरी ही नहीं मिल रही, कुछ भी रैंडम चीज़ें लिखी हुई हैं, तो क्या आप उस नॉवल को पढ़ेंगे? ऑफ कोर्स नहीं पढ़ेंगे, फेंक देंगे, साइड में रख देंगे। ओके, तो एक नॉवल का जो सबसे बेसिक एस्पेक्ट होता है वो उसका स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट होता है कि नॉवल एटलीस्ट आपको क्या टेल कर पाए, क्या बता पाए, वो स्टोरी जो उसके अंदर छुपी हुई है।
तो ये एक राइट ऑप्शन है। और ऑप्शन देखते हैं, इट्स राइटर, जिस राइटर ने वो नॉवल लिखी है या जिस नॉवलिस्ट ने वो नॉवल लिखी है वो बेसिक एस्पेक्ट है। अरे भाई किसी ने भी लिखी हो, स्टोरी जब तक नहीं होगी नॉवल में कोई क्यों ही पढ़ लेगा आपका नॉवल, तो ये भी नहीं होगा। और कैरेक्टर्स भी तभी होंगे जब कोई स्टोरी, कोई कहानी होगी। कोई कहानी नहीं होगी तो आप रैंडमली क्या कैरेक्टर्स बताओगे कि हाँ इसने ये बोला, इसने वो बोला, कुछ भी तो हम लिख नहीं सकते ना। ऑल ऑफ द अबव, ये सारे ही ऑप्शंस तो नहीं, ये सारे ऑप्शंस इंपॉर्टेंट ज़रूर हैं कि राइटर अच्छा होना चाहिए, कैरेक्टर्स अच्छे होने चाहिए, किस लोकेशन के बारे में आप डिस्क्राइब कर रहे हो, क्या स्टोरी है, लेकिन जो सबसे बेसिक, जो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट एक नॉवल लिखने का वो है स्टोरी टेलिंग एस्पेक्ट। स्टोरी नहीं नॉवल नहीं, स्टोरी है तो नॉवल है। Okay, so option number B is the right option to this question. Next, what did the first person answer to the question, what does a novel do? तो इस ऐसे में एक क्वेश्चन पूछा ऑथर ने तीन लोगों से। क्वेश्चन था what does a novel do. एक इंसान से भी यही क्वेश्चन पूछा कि भाई नॉवेल क्या करती है, दूसरे से भी यही सवाल पूछा कि what does a novel do, novel क्या करती है, और तीसरे इंसान से भी यही पूछा, और तीनों ने अलग-अलग जवाब दिए। तो जो फर्स्ट पर्सन था, जो पहला इंसान था जिससे ऑथर ने सवाल पूछा था कि what does a novel do, novel क्या करती है, तो उसका क्या आंसर था, उसका क्या जवाब था। ऑप्शंस हैं a novel is a novel, उसने बोल दिया था नॉवेल, नॉवेल तो नॉवेल होती है, क्या करेगी नॉवेल, तो ये चीज़ उसने बोली थी। A novel tells a story, और उसने ये भी आंसर दिया था कि नॉवेल तो नॉवेल होती है और novel tells a story, novel वही होती है जो स्टोरी बताती है, जो स्टोरी कोई नहीं बताती, कोई कहानी नहीं बताती, यानी कि वो नॉवेल नहीं होती। तो ये भी चीज़ उसने बोली थी। और नॉवेल डज नथिंग, नॉवेल कुछ नहीं करती, बस नॉवेल तो नॉवेल होती है। तो ऐसा फर्स्ट पर्सन ने आंसर नहीं किया था, उसको नॉलेज था कि नॉवेल क्या होती है, तो उसने बोला था नॉवेल तो नॉवेल होती है, और बेसिकली नॉवेल वो होती है जो कोई स्टोरी सुनाए। Option D both A and B, यानी ऑप्शन ए एंड बी और ऑप्शन ए एंड बी दोनों, तो yes option A and B दोनों सही है, which means option number D is the right option to this question. Next, what are the different factors which the third speaker wants other than storytelling factor of a novel? तो ये जो क्वेश्चन पूछा था ऑथर ने first person, second person and third person से कि what does a novel do, तो जो थर्ड पर्सन था, जो थर्ड पर्सन था, जो थर्ड स्पीकर था जिसने आंसर दिया था, तो उसने तो बोला था कि ठीक है कि स्टोरी टेलिंग फैक्टर होता है एक नॉवेल में, लेकिन इसके अलावा एडिशनल और क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए नॉवेल में, वो बताओ कि क्या बताई थी इस थर्ड स्पीकर में। तो थर्ड स्पीकर ने ये तो बोला था कि स्टोरी टेलिंग फैक्टर इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके अलावा ये ये चीज़ें भी एक्स्ट्रा एडिशनल होनी चाहिए एक नॉवेल में। तो ये एक्स्ट्रा एडिशनल चीज़ें क्या हैं, ये डिफरेंट फैक्टर्स और क्या हैं? तो ऑप्शंस हैं मेलोडी, उसने कहा था नॉवेल पढ़ते वक्त मेलोडी का यानी म्यूजिक का एहसास होना चाहिए, तो यस ये एक फैक्टर उसने कहा था। परसेप्शन ऑफ ट्रूथ, यानी आपको किसी ट्रूथ, किसी सच्चाई की परसेप्शन, अनुभूति हो कि हाँ ये सच्चाई है, ऐसा ही होता है, तो यस उसने ये चीज़ भी बोली थी कि ट्रूथ्स एंड फैक्ट्स के बारे में ज़रूर पता चले। नॉलेज ऑफ फैक्ट्स, जो फैक्ट, जो सच्चाई है, यानी जो चीज़ें ज़िंदगी में, लाइफ में कभी बदल नहीं सकती, उनके बारे में नॉलेज और ज्ञान एक नॉवेल को देना चाहिए स्टोरी के अलावा भी। तो यस ये भी इसने कहा था। That means option number D, all of the above is the right option to this question, क्योंकि ये तीनों ही चीज़ें थर्ड स्पीकर ने बोली थी कि भाई ये तीनों चीज़ें स्टोरी टेलिंग के अलावा होनी चाहिए। Next, according to the author a story runs like a dash. जो हमारे ऑथर है उनके हिसाब से जो एक स्टोरी होती है, जो एक कहानी होती है, वो किस जैसे रन करती है, यानी जैसे हम स्टोरी पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो शुरू से लेके एंड तक वो कैसे चलती है, कैसे। तो ऑप्शंस हैं, उन्होंने कहा था एक हार्ट, एक दिल की तरह चलती है, किडनी, एक स्टोरी जब हम पढ़ना शुरू करते हैं स्टार्टिंग से लेके एंड तक तो वो किडनी की तरह चलती है, वो बैकबोन की तरह चलती है, यानी जो आपकी रीढ़ की हड्डी, आपकी स्पाइनल कॉर्ड है उसकी तरह चलती है। ये ऑप्शन नंबर डी आपके ब्रेन, आपके दिमाग की तरह चलती है एक स्टोरी जब हम स्टार्टिंग से लेके एंड तक उसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं और ख़त्म करते हैं। तो क्लियरली आपके बुक में, आपके चैप्टर में लिखा हुआ है कि a story runs like a backbone, यानी एक जो स्टोरी जब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो वो बैकबोन यानी रीढ़ की हड्डी जैसे चलती है। क्यों बोला ऐसा? I am not a good drawing person, लेकिन फिर भी मैं अब थोड़ा बता देती हूँ। एक रीढ़ की हड्डी को जिस तरीके से होती है और बीच में छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं, कुछ बड़े कुछ छोटे, जो वर्टिब्रेज होते हैं उसके, वो कुछ ऐसे कुछ छोटे बड़े ऐसे ऐसे, समथिंग लाइक दिस। तो उन्होंने रीढ़ की हड्डी यानी this is a spinal cord बोले तो बैकबोन, ठीक। तो उन्होंने इसलिए बोला कि एक स्पाइनल कॉर्ड जैसी होती है, एक बैकबोन जैसी होती है स्टोरी, क्योंकि एक बैकबोन का ये एक स्टार्टिंग पॉइंट है और ये इसका एंड पॉइंट है, यानी रीढ़ की हड्डी यहाँ से शुरू होती है और आपके टेल बोन तक जाती है, तो एक स्टार्टिंग और एंड पॉइंट है। एक स्टोरी का भी स्टार्टिंग पॉइंट होता है और एक उसका एंड पॉइंट होता है। और जो पूरी स्पाइनल कॉर्ड, ये जो आपकी बैकबोन होती है, ये छोटे-छोटे बोन्स से मिलके बनती है। छोटी बोन्स, कुछ बड़ी बोन्स, बहुत सारी छोटी-छोटी वर्टिब्रेज यानी बड़ी एंड छोटी बोन्स को मिलके एक पूरी बैकबोन बनती है, यानी रीढ़ की हड्डी। तो स्टोरी बैकबोन की तरह होती है, यानी उसका कोई स्टार्टिंग पॉइंट होता है और उसका एंड पॉइंट भी होता है, यानी स्टोरी की एंडिंग भी होती है। और बीच में छोटे-छोटे इंस्टेंसेस, एग्जाम्पल्स, अलग-अलग कैरेक्टर्स के डायलॉग्स, बहुत सारी चीज़ें होती है, वो सब मिलके एक स्टोरी बनती है। तो एक नॉवेल की बैकबोन, रीढ़ की हड्डी, उसकी स्टोरी ही होती है। एक नॉवेल में जैसे हमारा शरीर हमारे बैकबोन के बिना नहीं चल सकता, वैसे ही नॉवेल स्टोरी के बिना एग्जिस्ट नहीं कर सकती। कहानी होगी तब जाके वो पूरी नॉवेल जो किताब है एग्जिस्ट करेगी। Okay, so option number C, backbone is the right option to this question. Next, the primitive audience after being tired only kept awake by dash. अब प्रिमिटिव का मतलब समझो ओल्डन, ओल्डन या एंशिएंट, पुराने जमाने के जो ऑडियंस होती थी, जो पुराने जमाने के लोग बैठकर जो कहानियां सुनते थे, जैसे कि अर्ली मैन, जो सबसे पहले अर्ली मैन थे वो भी कहानियां सुनते थे, पूरे दिन हंटिंग करते थे और एनिमल्स को मारते थे और उसको पका के रात में खाते थे। फिर जब पूरे दिन की मेहनत करके थक के वो रात में बैठते थे तो आग जला के और उसके साइड में घेरा बना के बैठते थे स्टोरी सुनने के लिए। तो उस टाइम का यहाँ पे एग्जाम्पल दिया जा रहा है और पूछा जा रहा है कि जो वो ओल्डन अर्ली मैन ज़माने वाली जो ऑडियंस थी, जो स्टोरी कहानियाँ सुना करती थी, आफ्टर बीइंग टायर्ड, जब पूरे दिन के थक जाते थे, वो सिर्फ अवेक क्यों जगे रहते थे एंड तक स्टोरी में, स्टोरी सुनते थे और एंड तक जगे ही रहते थे, बीच में से सो नहीं जाते थे थक के, क्योंकि पूरे दिन के टायर्ड तो थे, लेकिन फिर भी ऐसी कौन सी चीज़ थी जो उनको आंखें खोल के जगाए रखती थी स्टोरी में? वो क्या ऐसा फैक्टर था जिस वजह से अर्ली मैन पूरे दिन का थका हुआ रात में सोता नहीं था, लेकिन स्टोरी सुनते वक्त एंड तक जगता था? क्या ऐसी चीज़ थी स्टोरी में जो अर्ली मैन को या फिर ओल्डन टाइम की जो ऑडियंस थी ये उनको जगाए रखती थी? ऑप्शंस हैं fear of wild animals, early man को जंगली जानवरों का डर था इसलिए वो स्टोरी में एंड तक जगा रहता था, तो ऐसा तो कुछ नहीं, बल्कि जंगली जानवरों को तो वो खुद हंट करता था, यानी उनका शिकार करता था। सस्पेंस, इस पर ध्यान दीजिए आप। किसी स्टोरी में जब सस्पेंस होता है कि अब फिर ऐसा हुआ था, फिर दरवाजे में अंदर घुसे, फिर अंदर कोई बैठा था, वो व्यक्ति कौन था, तो इस तरीके के जो सस्पेंस फैक्टर्स होते हैं वो इंसान को बांध के रखते हैं एक स्टोरी से। अगर इंसान क्यूरियस नहीं होगा, जानने की इच्छा नहीं होगा कि अरे आगे क्या होगा स्टोरी में, तो वो बुक पढ़ेगा ही नहीं, वो बोर हो जाएगा, बुक को साइड कर देगा। लेकिन जब तक मैं क्यूरियस हूँ, सस्पेंस फैक्टर है कि आगे क्या होगा स्टोरी में, तब तक मैं वो बुक एंड तक पढ़ती रहूँगी, तब जब तक मुझे सस्पेंस का राज जो है वो खुल नहीं जाएगा। तो यही होता था उनकी स्टोरीज में, वो सस्पेंस की वजह से थकी हारी हालत में भी जागे रहते थे। इंजॉयमेंट, क्या उनको बहुत मज़ा आता था? तो मज़ा क्यों आता था? मज़ा उनको सस्पेंस फैक्टर की वजह से ही आता था। इंटरटेनमेंट, उनको इंटरटेनमेंट, उनको फन क्यों लगता था स्टोरी? क्योंकि उसमें सस्पेंस फैक्टर था, वो एंजॉय करते थे वो सस्पेंस वाली चीज़ को, तभी एंड तक सुनते थे, नहीं तो थकी हारी हालत में कहानी सुनते सुनते तो इंसान सो ही जाए। लेकिन उनको क्या चीज़ अवेक रखती थी, क्या चीज़ उनको जगाए रखती थी, ये suspense factor, which means option number B is the right option to this question. Next, what is the meaning of the word tyrant? Tyrant आपके वर्ड, ये जो टायरेंट वर्ड है आपके ऐसे में आया है, तो इसका मीनिंग आपको गेस करना और बताना है। ऑप्शंस हैं अ वाइज किंग, एक बहुत समझदार किंग जो राजा होता है उसको टायरेंट कहते हैं, not at all. A powerful king, एक किंग जो बहुत पावरफुल है, जो बहुत ताकतवर है, क्या उसको टायरेंट कहते हैं? No. A just king, just यानी जो सबके साथ जस्ट करता है, जस्टिस करता है यानी न्याय करता है, तो अ जस्ट किंग जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Tyrant? No. A cruel king यानी बहुत ईविल, जो बहुत बेरहम होता है, वो क्रूअल किंग जो सबको मारता है, उनके बॉडी से ब्लड निकालना चाहता है, उसे हम कहते हैं tyrant, and it is a cruel king. जो शेरजाद का हस्बैंड किंग था वो एक टायरेंट ही था। उसको वो कैसे कंट्रोल में, कैसे काबू में लाई? स्टोरी सुना सुना के और सस्पेंस क्रिएट कर करके। So option number D, a cruel king is the right option to this question. Next, at what time did Scheherazade stopped in the middle of the story? तो शेरजाद वही लड़की है थी जिसको उस पेक्यूलियर अजीबोगरीब किंग से शादी करनी थी। तो एट व्हाट टाइम जब शेरजाद स्टोरी सुनाती थी किंग को, तो सुनाते सुनाते ऐसे कौन से पॉइंट पे रुक जाती थी किंग को स्टोरी सुनाते सुनाते बिल्कुल मिडिल में, कहानी के बीच में ही रुक जाती थी। तो किंग क्या करता था, फर्स्ट नाइट स्पेंड करने के बाद सुबह होते ही अपनी वाइफ को मार देता था, उसको गले, गला उसका निकाल देता था, कट कर देता था, बीहेड कर देता था अपनी क्वीन को। तो वो रात में उसको स्टोरी सुनाना स्टार्ट करती थी और जैसे ही सनराइज होता था, जैसे ही सूरज की पहली किरण होती थी, वो बिल्कुल मिडिल में, बिल्कुल जिस पॉइंट पे भी होती थी स्टोरी में, वहाँ पे बिल्कुल साइलेंट हो जाती थी, बिल्कुल चुप और सो जाती थी। तो किंग क्या होता था, बहुत क्यूरियस हो जाता था कि अरे कहानी में आगे क्या होगा, इस वजह से वो उसको मारता नहीं था और अगले दिन अगली रात का वेट करता था। तो जब सनराइज, सूरज की पहली किरण होती थी, उस वक्त पे वो एकदम चुप हो जाती थी।
तो at sunrise option B A में ही हमको सही ऑप्शन मिल गया। सनसेट यानी सूर्य अस्त होता था उस टाइम पे नहीं, इन द इवनिंग शाम के समय पे नहीं, एट नाइट रात के समय में चुप होती थी नहीं, रात के समय में तो वो स्टोरी सुनाना स्टार्ट करती थी। Which means option number A is the right option to this question. Next, a dash is a narrative of events arranged in their time sequence. एक डैश क्या होती है, एक ऐसी नैरेटिव होती है इवेंट्स की जिसको अरेंज किया जाता है उसके टाइम सीक्वेंस में। तो ऑप्शंस देखिए, ऑप्शंस है नॉवेल, पोम, स्टोरी या ऑल ऑफ द अबव। तो ये जो डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन है एक स्टोरी की, और ये क्लियरली आपकी ऐसे में आपको गिवन भी है कि एक story, a story is a narrative of events arranged in a time sequence. समझिए इस डेफिनेशन को, एक स्टोरी वो नैरेटिव है, यानी किसी के मुंह जबानी आपको सुनाई गई वो कहानी है जिसको अरेंज करा गया है उसके इवेंट्स द्वारा। हर स्टोरी में इवेंट्स होती है, यानी पहली कोई चीज़ होती है, फिर उसके यानी पहले राजा रानी मिले, फिर उसके बाद उनकी शादी हुई, फिर बच्चे हुए, फिर एक वॉर हुई। तो एक के बाद एक जो इवेंट हुआ टाइम सीक्वेंस में, यानी सही टाइम पे कि पहले वो लोग मिले थे, फिर इस उम्र में उनकी शादी हुई, फिर इस उम्र में बच्चे हुए, फिर इस उम्र में उनके बच्चों की शादी हुई। तो स्टोरी क्या है, एक मुंह जबानी किसी के द्वारा आपको सुनाई गई कहानी जिसमें इवेंट्स जो अलग-अलग चीजें हुई उसको अरेंज किया गया एक के बाद एक करेक्ट टाइम सीक्वेंस में, यानी जिस वक्त जो चीज हुई पहले वो, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर आखिरी में क्या हुआ एंड में। तो इसी चीज को हम स्टोरी कहते हैं। नॉवेल के अंदर स्टोरी होती है, नॉवेल एक बड़ी सी किताब होती है जिसके अंदर स्टोरी होती है, तो नॉवेल नहीं हो सकता ये, नॉवेल के अंदर ये स्टोरी होती है। पोम यानी कविता, कविता तो कोई इवेंट्स नहीं होते उसमें, कविता में तो अलग-अलग सार होते हैं, अलग-अलग स्टैंजाज होते हैं जिसमें हिडन मीनिंग्स होते हैं, फ्रेजेस होते हैं basically. Okay, all of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है option number C. Next, according to the author our daily life is composed of dash and dash. तो ऑथर के अकॉर्डिंग हमारी जो डेली लाइफ है, जो रोजमर्रा की लाइफ है, वो कंपोज्ड है, यानी किन दो चीजों से मिलके बनी है, डैश एंड डैश। तो वो क्या दो चीजें जिनसे मिलके हमारी डेली लाइफ बनी है? तो ऑप्शंस हैं A space and time, B time and value, C value and money, या डी मनी एंड स्पेस।
अब क्लियरली आपके चैप्टर में, आपके ऐसे में दिया गया है कि टाइम एंड वैल्यू ही वो दो चीज़ें हैं जिनसे मिलके आपकी डेली लाइफ बनी हुई है। अब टाइम एंड वैल्यू का मतलब समझते हैं। टाइम का मतलब किस टाइम पर आपको क्या चीज़ करनी है, आप डेली लाइफ में वो सोच के चलते हो। इस वक्त खाना है, इस वक्त सोना है, इस वक्त पढ़ना है, इस वक्त वॉक करने जाना है, जो भी है सही टाइम पे हमें करना है। और दूसरी चीज़ होती है वैल्यू। वैल्यू का मतलब होता है वर्थ इट होना। क्या ये चीज़ वर्थ इट है, क्या ये चीज़ हमारे यूज़ की है, काम की है। अगर मैं छः बजे वॉक करने जाऊं तो इसमें मेरा टाइम एस्पेक्ट आ गया, लेकिन वैल्यू मैं बताऊंगी कि क्या मैं छः से सात अगर एक घंटा वॉक करूंगी तो क्या ये वर्थ इट है, क्या ये मेरी चीज़ यूज़ की है। अगर एक घंटा वॉक करूंगी तो इससे मुझे क्या बेनिफिट होगा, इससे मुझे ये बेनिफिट होगा, मेरा वेट कंट्रोल में रहेगा, मुझे भूख अच्छी लगेगी, हेल्थ मेरी प्रॉपर रहेगी, स्वेटिंग होगी तो टॉक्सिन्स निकलेंगे बॉडी से। तो जब भी आप अपनी लाइफ में, डेली लाइफ में जो भी करते हो, दो एस्पेक्ट ज़रूर देखते हो कि आप जो काम कर रहे हो वो किस टाइम पे कर रहे हो, और जो भी कर रहे हो क्या उसकी कोई वैल्यू है, क्या वर्थ इट है, क्या ये करके आपको बेनिफिट कुछ मिल रहा है कि नहीं। अगर मैं यहाँ पे छः बजे लेक्चर देने आई हूँ तो ठीक है, मैं छः से आठ लेक्चर देने आई हूँ फॉर एग्जाम्पल, क्या इसकी कोई वैल्यू है कि अगर मुझे लेक्चर देके क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलना है, मुझे सैलरी मिलनी है, मुझे सारे स्टूडेंट्स का प्यार मिल रहा है, तो मुझे ये वैल्यू पता चलेगी तभी मैं वो काम करूँगी। अगर मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा तो क्या मैं यहाँ पे लेक्चर देने आऊँगी? नहीं आऊँगी देने। यस, तो लाइफ में दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक वैल्यू और एक, एक टाइम और एक value. So option number B is the right option to this question. Next, according to the author, which words were not to be ignored while converting lectures into essays? अब जब आप ये ऐसे पढ़ेंगे तो आपको लास्ट में एक नोट मिलेगा। नोट में बताया गया है कि सो एंड सो कॉलेज में कुछ लेक्चर्स हुए थे, प्रोफेसर ने कुछ लेक्चर्स दिए थे। वो लेक्चर इतने अच्छे थे कि उस लेक्चर को कन्वर्ट करा इस ऐसे में जिसका नाम है the story. तो आप जो ये the story पढ़ रहे हैं पूरी, ये एग्जैक्टली किसी से, किसी के मुंह से दिया गया एक लेक्चर था जो इतना अच्छा था कि इसको एक ऐसे फॉर्म में, एक निबंध फॉर्म में कन्वर्ट करके आज हमारे सिलेबस में है तो हम पढ़ रहे हैं। तो ऑथर के अकॉर्डिंग कुछ शब्द ऐसे थे, कुछ वर्ड्स ऐसे थे जिनको लेक्चर में से इग्नोर नहीं किया गया, यानी उनको साइड में नहीं रखा गया कि चलो यार ये इतना बड़ा लेक्चर है, इस लेक्चर में से जो कुछ कुछ वर्ड्स अनइम्पॉर्टेंट लग रहे हैं इनको हटा देते हैं और फिर कन्वर्ट करते हैं इसको ऐसे में। तो ऐसा नहीं किया उन्होंने।
ऑथर ने एक एक वर्ड जो प्रोफेसर ने मुंह से निकाला था लेक्चर में, उन सारे शब्दों को इस ऐसे में इंक्लूड किया है, कुछ भी उसको इग्नोर नहीं किया है। तो जब कन्वर्ट हुआ था लेक्चर से ऐसे में तो एक भी वर्ड इंक्लूड नहीं हुआ था, तो वो कौन से वर्ड्स थे जिनको इग्नोर नहीं किया गया? तो ऑप्शंस हैं, option number A I, you, one, ये option number B we, of course, curiously enough, ये option number C only imagine, कल्पना करिए, सो टू स्पीक यानी बोलने के लिए मैं ये बात बोलता हूँ, ये option number D all of the above. क्या ये सारे ही वो शब्द थे जिनको हमारे ऑथर ने इग्नोर नहीं किया while converting it from lectures to the essays? तो यस, ये सारे ही वो वर्ड्स थे। That means option number D all of the above is the right option to this question. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो हमारी वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com. जैसे ही वहाँ जाएंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आएगा, वहाँ अलग-अलग ऑप्शंस हैं, CBSE English medium, CBSE Hindi medium, spoken English and so on. For example आपको CBSE English medium का वीडियो देखना है तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पे आपके सामने English woven words का एक अलग से ऑप्शन है। अगर आपको इसके वीडियोस देखने तो इस ऑप्शन पे क्लिक करिए एंड क्लिक करते ही मेरे सारे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains quality education आपके घर तक फ्री ऑफ कॉस्ट पहुंचा रहा है। ओके, सो तब तक के लिए bye bye and take care.